Good morning ma'am.
Very good morning sir.
Thank you so much ma'am. नमस्कार, मैं Pranshu Ranjan, Channel Partner Bada Business, और आज आप सबको पूरे IBC मॉडल को डिटेल में समझाने वाला हूं। क्या होता है IBC मॉडल, कैसे काम करते हैं IBC, क्या काम होता है, कैसे इनकम होती है, क्या सच में एक IBC कमाता है? आज भारत देश में पच्चीस हजार रुपए की नौकरी मिलना मुश्किल है और विवेक बिंद्रा जी कहते हैं एक IBC एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, पांच लाख रुपए महीना कैसे कमा सकता है? क्या ये कोई स्कीम है, क्या कोई फ्रॉड है, क्या कोई एमएलएम है, क्या कोई अफिलिएट मार्केटिंग है, कैसे काम होता है, कैसे एक मोबाइल फोन से एक IBC पूरी बड़ा बिजनेस की फ्रेंचाइज चला पाता है? अभी एक एक चीज डिटेल में समझाऊंगा, आपके सारे सवालों का जवाब देके जाऊंगा। क्या काम होता है, कैसे इनकम होती है, किसको सेलेक्ट किया जाता है, किसको IBC बनने का मौका मिलता है, किसको रिजेक्ट कर दिया जाता है, एक एक चीज डिटेल में समझाने वाला हूं। बहुत सारे लोगों को देख पा रहा हूं मैं, जूम पे भी बहुत सारे लोग हैं, बड़ा बिजनेस कम्युनिटी ऐप पे भी आज दस हजार से ज्यादा लोग आए हुए हैं लाइव अटेंड करने के लिए। जूम पे भी करीब करीब साढ़े सात सौ लोगों से ज्यादा लोगों को देख पा रहा हूं मैं। रविंद्र यादव जी वीडियो पे हैं, सुरेश जी, सत्यजीत जी, रियलमी जी, संतोष जी, बहुत सारे लोग जूम पे वीडियो पे भी हैं, अमित जी, सैमसंग जी, वीवो जी, रजत जी, अभिषेक जी, आप सबको देख पा रहा हूं मैं। और अभी डिटेल में अभी पूरे IBC मॉडल के बारे में समझाने वाला हूं। अगर आप सब एक्साइटेड हो ना IBC मॉडल के बारे में जानने के लिए, तो जल्दी से एक डायरी और एक पेन लेके आ जाइए। जल्दी से एक डायरी और एक पेन लेके आ जाइए, अच्छे से बैठ जाइए और डिटेल में पूरे IBC मॉडल को समझते जाइए, क्योंकि हो सकता है ये मौका जीवन में दोबारा ना मिले। आज एक अमीर इंसान के पास हर दूसरे दिन मौका होता है पैसा लगा के ज्यादा पैसा कमाने का, लेकिन आज एक मिडिल क्लास फैमिली का साधारण इंसान कभी भी अमीर बनने के लिए इतनी आसानी से आगे नहीं बढ़ पाता, इतनी आसानी से, क्योंकि हमारे पास उतना पैसा नहीं होता। तो आज आपको मौका मिला है, आज इंस्टाग्राम मत चलाओ, यूट्यूब मत चलाओ, व्हाट्सएप को इग्नोर कर दो, कोई भी फोन करे बता दो कि भैया अभी Webinar अटेंड करने आया हूं, क्योंकि चांसेस हैं कि अगर आपका सिलेक्शन हो गया ना तो पूरी जिंदगी बदल जाती है बड़ा बिजनेस में। इसका दावा करता हूं मैं, क्योंकि हजारों लोगों को आज जिंदगी बदलते हुए देखा है मैंने बड़ा बिजनेस में। बहरहाल जल्दी से आगे चलते हैं और डिटेल में IBC मॉडल को समझते हैं। उससे पहले मैं आप सबसे एक सवाल पूछना चाहूंगा, आप में से कितने लोग डॉक्टर विवेक बिंद्रा जी के वीडियोस देखते हैं, और देखते हैं तो कितने समय से देखते हैं? एक बार चैट पर जल्दी से मुझे लिख के बता दीजिए। आप में से कितने लोग डॉक्टर विवेक बिंद्रा जी के वीडियोस देखते हैं, उनको पहले से जानते हैं? जल्दी जल्दी मुझे यस लिख के बता दीजिए।
Yes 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 yes, दो साल से, दो साल से, तीन साल से, एक साल से, ठीक है, एक साल से लिखा है सुंदर जी, मुकेश जी, यूसुफ जी, दो साल से सोनू जी ने लिखा है, मैं भी देखता हूं सर। प्रवीण जी दो साल से, यस यस यस, दो साल से सोनू जी, तीन साल से, एक साल से बुद्धा जी, पांच साल से संतोष जी, संजीत महतो जी ने लिखा है छह साल से जूम पे, ओके, दस सालों से जान रहा हूँ रवि जी ने लिखा है, बहुत बढ़िया, 2017 से जान रहा हूं मैं बिंद्रा जी को, नवीन जी, बहुत सारे लोग, यानी कि मैक्सिमम लोग ऑलरेडी डॉक्टर विवेक बिंद्रा जी को जानते हैं, पहचानते हैं। तो अब जल्दी से IBC मॉडल के बारे में डिटेल में समझते हैं, और उसको समझने से पहले आपको मैं एक छोटा सा डेटा बता देता हूं। आज आपको पता है पूरी दुनिया में हजारों लाखों लोगों को जॉब से निकाला जा रहा है। आज पिछले 2022 और 2023 अभी तक टोटल ढाई लाख लोगों को नौकरी से निकाल दिया गया है। इंडिया की बात कर रहा हूं मैं, भारत का डेटा बता रहा हूं मैं आपको। बड़े बड़े स्टार्टअप्स आज हजारों के तादाद में लोगों को निकाल रहे हैं, रिसेशन आ रहा है, और आज ऐसे समय में आज भारत में मैं आपको बता दूं, एक आम आदमी महीने का बारह हजार पांच सौ रुपए महीना कमाता है। कितना कमाता है? बारह हजार पांच सौ रुपए महीना। आज भारत में 142 करोड़ के पॉपुलेशन में सिर्फ 15% लोग ऐसे हैं जो पच्चीस हजार रुपए महीना कमा रहे हैं या उससे ज्यादा महीना कमा रहे हैं। 142 करोड़ में सिर्फ 15% लोग। आज पूरे भारत में सिर्फ 35 लाख लोग ऐसे हैं जो एक लाख रुपए महीना कमा रहे हैं। 142 करोड़ में से सिर्फ 35 लाख लोग जो सही से घर चला पा रहे हैं। और आज अगर आपको मैं बोलूं कि क्या आपको खुद पे विश्वास है, क्या आपको खुद पे भरोसा है कि अगर आपको एक सही प्लेटफॉर्म मिले, एक सही ट्रेनिंग मिले, एक सही गुरु मिले, एक सही मौका मिले, तो क्या आपको खुद पे विश्वास है कि आप भी एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख महीना कमाने के काबिल हो? क्या आपको खुद पे भरोसा है कि अगर आपको सही ट्रेनिंग मिले, सही गाइडेंस मिले, तो आप भी एक सफल इंसान बन सकते हो? चैट पर जल्दी से मुझे यस लिख के बताइए अगर आपको खुद पे विश्वास है, अगर आपको खुद पे भरोसा है, जल्दी से चैट पर मुझे यस लिख के, हाँ लिख के बताइए, मैं देखना चाहता हूं। यस यस, अनिल जी, साना जी, पूजा देवी जी, राहुल जी, हरदत्त जी, जितेंद्र जी, रिंकू जी, यूसुफ जी, रुचि जी, सोनू जी, मधु जी, अनिल जी, सफकीर जी, Abhishek ji, yes yes yes, Sunil ji, Rakesh ji, Suraj ji, Shivam ji, Rohit ji, Anand ji, Hema ji, Manish ji, Saddam ji, Bappa ji, yes yes yes, बहुत सारे लोग एक एक करके यस पे यस लिखते जा रहे हैं। तो जितने लोगों ने भी यस लिखा है ना, आज मुझे आप सब पे गर्व है। I am genuinely proud of each and every one of you. मुझे आप सब पे प्राउड फील होता है। I am genuinely proud of each and every one of you. बहरहाल जल्दी से आगे चलते हैं और उसको और डिटेल में समझते हैं। डॉक्टर विवेक बिंद्रा पूरी दुनिया के नंबर वन बिजनेस कोच, पूरी दुनिया के number one motivational speaker, founder and CEO of Bada Business.
Bada Business कंपनी क्या करती है? Bada Business कंपनी के फाउंडर है डॉक्टर विवेक बिंद्रा और Bada Business कंपनी आज हमारा एक ही मिशन है, भारत के एक एक स्टूडेंट, एक एक व्यापारी को बिजनेस करना सिखाना, व्यापार करना सिखाना, एक एक नौकरी करने वाले इंसान को मैनेजमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप सिखाना। आज 130 से ज्यादा अलग-अलग कोर्सेज लॉन्च हो चुके हैं हमारे हिंदी भाषा में बिजनेस के ऊपर, व्यापार के ऊपर। और आज Bada Business कंपनी साढ़े तीन हजार करोड़ की कंपनी बन चुकी है, बिना किसी फंडिंग के, बिना किसी इन्वेस्टमेंट के। तो Bada Business में आज करीब करीब हजारों लोग इस मीटिंग को देख रहे हैं, IBC मॉडल को समझ रहे हैं। लेकिन आज मैं आपको बता दूं कि सिर्फ 100 लोगों को IBC बनने के लिए सेलेक्ट किया जाएगा। सिर्फ 100 लोगों को आज IBC बनने का मौका मिलेगा। सिर्फ 100 लोगों को आज IBC बनने के लिए सेलेक्ट किया जाएगा। बहरहाल जल्दी से आगे चलते हैं। अब जिन भी लोगों को सेलेक्ट किया जाएगा ना, पैसा तो अच्छा कमाएंगे, पूरी जिंदगी कमाएंगे, लेकिन उससे ज्यादा जरूरी है ये समझना कि आज हमारा मिशन क्या है, आज हमारा विजन क्या है, आखिर क्यों काम कर रही है Bada Business कंपनी। अभी जल्दी से मैं आपको समझाऊंगा, विवेक बिंद्रा जी आपको समझाएंगे वीडियो पे आके कि आज हमारा मिशन क्या है, आज क्यों काम कर रही है Bada Business कंपनी। जिनका भी सिलेक्शन हुआ, पैसा तो पूरी जिंदगी कमाएंगे, लेकिन हमारे मिशन को समझना बहुत जरूरी है। तो मेरे दोस्त जल्दी से एक वीडियो दिखा रहा हूं जिसमें विवेक बिंद्रा जी बताएंगे हमारा मिशन क्या है, और उसके बाद डिटेल में मैं पूरे IBC मॉडल को समझाऊंगा। तो जल्दी से इस वीडियो को देखते हैं।
आज थोड़ा कैजुअली मन में आया कि मैं अपने इस मिशन में आप लोगों को जोड़ूं। और आप जानते हैं मेरा मिशन है हमारे देश में ग्लोबल एंटरप्रेन्योर्स तैयार करना, हमारे देश में powerful corporate leaders, business leaders तैयार करना। आज दुनिया भर की सबसे महंगी business leadership entrepreneurial management MBA की पढ़ाई जो चंद कॉलेजेस की बपौती बन गई है, मैं उसको free online e learning university और यूट्यूब यूनिवर्सिटी जो मैंने बनाई है उसके थ्रू पहुंचाना चाहता हूं। मेरा मानना ऐसा है कि भागलपुर के गांव के गरीब बच्चे को अंबानी, अडानी, डालमिया, सिंघानिया, बर्मन, जिंदल, मुंजाल, गोयनका, मोदी, मित्तल, टाटा, बिरला, इनके बच्चों के बराबर खड़ा कर दूं। मेरा मानना है हमारे देश के गरीब लड़के को अंबानी के बेटे के बराबर एजुकेशन के प्लेटफॉर्म पे तो कम से कम खड़ा कर दूं। एजुकेशन की कमी के कारण वो बिजनेस ना कर पाए या जॉब ना मिल पाए, कम से कम इससे मैं उसको बाहर निकालना चाहता हूं। ये मेरा, मैं इस मिशन में अपनी जान को झोंक रहा हूं, अपने आप को झोंक रहा हूं। मैं चाहता हूं, आज हमारी टीम बहुत बड़ी हो गई है, क्या आप भी मेरे इस मिशन में एक सेनापति बनके मेरा साथ देना चाहेंगे? खुशखबरी यह है कि आपके पास एक मौका है आपकी अपनी लर्निंग ग्रोथ।
आज आपको पता है, आज हमारा एक ही मिशन है। आज चाइना की इकोनॉमी करीब करीब साढ़े सत्रह ट्रिलियन डॉलर्स है, साढ़े सत्रह ट्रिलियन डॉलर्स, और भारत देश की इकोनॉमी सिर्फ साढ़े तीन ट्रिलियन डॉलर है। और आज हमारा एक ही मिशन है, आज हमारा एक ही मकसद है, भारत के एक एक व्यापारी को बिजनेस बड़ा करना सिखाना, एक एक स्टूडेंट को बिजनेस शुरू करना सिखाना, एक एक जॉब करने वाले इंसान को मैनेजमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप सिखाना। और आज इसी मिशन में Bada Business कंपनी काम कर रही है। आज हमारा एक ही मिशन है, भारत देश को पूरी दुनिया की नंबर वन इकोनॉमी बनाना। और इसी मिशन में आज डॉक्टर विवेक बिंद्रा पिछले पंद्रह सालों से काम कर रहे हैं। अब जिन भी लोगों को सेलेक्ट किया गया ना, जिन भी सौ लोगों को IBC बनने का मौका मिला ना, आज पैसा तो पूरी जिंदगी कमाएंगे, लेकिन आज मैं आपसे सवाल पूछता हूं, आप में से कितने लोग पूरी जिंदगी अपने देश के लिए काम करने को तैयार हैं? चैट पर मुझे I am ready लिख के बता दीजिए अभी के अभी एक बार। आप में से कितने लोग पूरी जिंदगी अपने देश के लिए काम करने को तैयार हैं, अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए तैयार हैं, अपने देश के एक एक व्यापारी, एक एक स्टूडेंट के लिए काम करने को तैयार हैं? जल्दी से चैट पर मुझे I am ready लिख के बता दीजिए अभी के अभी, मैं देखना चाहता हूं, अभी के अभी मैं देखना चाहता हूं। सबसे पहले I am ready लिखा है धृतेंदु मिश्रा जी ने, सोनू जी, करण जी, संजीत जी, कार्तिक जी, ओके, श्रीजी जी, रवि जी, रचना जी, आदित्य जी, प्रधान जी, योगेश जी, जूम ऐप पे, Bada Business ऐप पे भी बहुत सारे लोग लिखते जा रहे हैं। एमडी जी, मिस्टर जी, विनोद जी, मयूर जी, कामनी जी, श्रीकांत जी, दीपराज जी, मोहम्मद जी, अंकित जी, राहुल जी, सचिन जी, पवन जी, एसके जी, इंतजुल जी, नईम जी, मधु जी, मनीष जी, गोपाल जी, ऋषि जी, कोयता जी, अजय जी, चेतन जी, सुधीर जी, संतोष जी, संतोष जी, सोनू जी, महान जी, बहुत सारे लोग I can, I am ready, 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 बहुत सारे लोग लिख रहे हैं। और जितने भी लोग लिख रहे हैं ना, आज मुझे गर्व है एक एक इंसान पे, क्योंकि पैसा तो पूरी जिंदगी कमाओगे अगर सिलेक्शन हो गया, लेकिन अपनी मातृभूमि के लिए पूरी जिंदगी काम करने का मौका मिलेगा, अपने देश के एक एक व्यापारी को आगे बढ़ाने का मौका मिलेगा Bada Business में काम करके। अब IBC मॉडल होता क्या है? IBC मॉडल यानी कि Independent Business Consultant, एक स्वतंत्र व्यापार का सलाहकार, डिजिटल फ्रेंचाइज ऑफ Bada Business. फ्रेंचाइज का मतलब समझते हो आप लोग? जैसे आज आप डोमिनोज का पिज्जा खाने जाते हो ना, जैसे आज आप आ, किसी फ्रेंचाइज में मैकडोनल्ड का बर्गर खाने जाते हो ना, तो वो भी एक फ्रेंचाइज है जो किसी ने खोल रखी है। वैसे आज भारत में हजारों अलग अलग कंपनीज की हजारों फ्रेंचाइज खुल चुकी हैं। लेकिन आज जब एक मिडिल क्लास परिवार का आदमी सोचता है ना, एक साधारण आदमी सोचता है ना कि यार कब तक नौकरी करूंगा, कब तक जॉब करूंगा, अपना बिजनेस शुरू करते हैं, अपना व्यापार शुरू करते हैं। आज जब एक स्टूडेंट सोचता है ना कि ग्रेजुएशन के बाद मुझे नौकरी नहीं करनी, अपना बिजनेस शुरू करना है, और जब वो सोचता है चलो किसी अच्छी कंपनी की फ्रेंचाइज खोलते हैं, और जब वो पता करता है तो पता चलता है कि आज किसी भी अच्छी कंपनी की फ्रेंचाइज लेने के लिए आज 40 लाख, 50 लाख, 60 लाख, एक एक करोड़ तक का निवेश करना पड़ता है।
और हमारे जैसा एक मिडिल क्लास फैमिली का आदमी कभी भी एक करोड़ रुपए निवेश नहीं कर पाता। इसीलिए मैक्सिमम लोग पूरी जिंदगी नौकरी करते हैं और अपने बच्चों को भी सिखाते हैं, बेटा अच्छे से पढ़ाई करो ताकि अच्छी नौकरी लग जाएगी, इसलिए नहीं कि अच्छा व्यापारी बनना है। लेकिन आज बड़ा बिजनेस की फ्रेंचाइज लेने के लिए, बड़ा बिजनेस के IBC बनने के लिए आज किसी को भी पचास लाख रुपए नहीं लगाने पड़ते। जिसका भी सिलेक्शन होता है बहुत कम फीस में आप पूरी जिंदगी IBC बन के अच्छा काम करते हो। बहरहाल जल्दी से आगे चलते हैं। अब अभी मैं विवेक बिंद्रा जी का एक वीडियो दिखा रहा हूं जिसमें विवेक बिंद्रा जी बताएंगे IBC क्या होता है और उसके बाद मैं डिटेल में समझाऊंगा। मेरे पास सिर्फ पचपन मिनट और बचे हैं, एक एक मिनट कीमती है। मेरे पास सिर्फ पचपन साठ मिनट और बचे हैं, तो एक एक मिनट एक एक चीज को लिखते जाइएगा, समझते जाइएगा। जल्दी से इस वीडियो को देखते हैं। अभी भी डायरी पेन लेके नहीं आए हो ना तो हाथ जोड़ के निवेदन कर रहा हूं। हो सकता है आईआईटी से इंजीनियरिंग नहीं कर पाए, हो सकता है आईआईएम से एमबीए नहीं कर पाए, हो सकता है सरकारी नौकरी नहीं निकाल पाए, हो सकता है व्यापार करने के लिए पैसा नहीं मिला, हो सकता है चालू किया लेकिन फेल हो गए। लेकिन आज मौका मिला है जीवन में एक सफल इंसान बनने का। आज अगर सौ लोगों में नाम आ गया ना तो पूरी जिंदगी अच्छी ग्रोथ होगी, बहुत कुछ सीखोगे, अपने देश के लिए काम करोगे। तो जल्दी से डायरी और पेन लेके आ जाओ, जल्दी से इस वीडियो को देखते हैं।
IBC है Independent Business Consultant. इसमें तीन प्रकार के हमारे मॉडल होते हैं। एक होता है बिजनेस कोचिंग प्रोग्राम, एक बीसीपी प्लस और एक IBC. बिजनेस कोचिंग प्रोग्राम है, ये वो प्रोग्राम है जिसमें आता है आदमी, ट्रेनिंग लेता है, चला जाता है। उसके ऊपर है बीसीपी प्लस। इसमें क्या है, जैसे आपने कभी मेरे वीडियो शेयर किए होंगे, कोई वीडियो आपको पसंद आया महाराणा प्रताप पे, रतन टाटा पे, किसी भी आप विषय पे मेरा वीडियो आपको पसंद आया, आपने किसी को शेयर किया, पर आपको उसके बदले कुछ मिलता नहीं है। बीसीपी प्लस ऐसा है कि आप किसी को रेफर करते हैं, शेयर करते हैं और वो भी खरीद लेता है, तो उसका रेफरल इनकम आपको मिलता है और आपको IBC का पैसा जो आपने दिया था, यानी कि बीसीपी प्लस का पैसा आपको वापस मिल जाता है। तीसरा है IBC. ये वो करियर है जो फुल टाइम की तरह आदमी देखता है। तो बीसीपी प्लस भी IBC है और IBC है फुल टाइम भी IBC है, लेकिन ये आया था अपनी लर्निंग के लिए, ये खुद का बिजनेस अपना बिजनेस चलाता है, ये भी IBC बनता है, और कोई फुल टाइम करियर देखने के लिए आता है वो भी IBC बनता है। तो दो प्रकार के IBC हैं हमारे। एक जो अपना व्यापार कर रहा है वो व्यापार अपना करता रहेगा और साथ साथ हमसे सारे फ्री कोर्सेज लेकर के सीखता रहेगा, क्योंकि IBC को हमेशा प्रिविलेजेस ज्यादा मिलती है, कोर्सेज फ्री में ज्यादा मिलते हैं, इसलिए लोग IBC पसंद करते हैं लेना। भले ही वो हमारे साथ बिजनेस करें ना करें, लेकिन वो सीखने के लिए आते हैं, आके सीख के चले जाते हैं, तो उनका लर्निंग का मोटिव है। दूसरा IBC क्या है, ये अर्निंग के मोटिव से आते हैं। <laughs> ये कोर्सेज तो अटेंड करते हैं, पर साथ साथ इनको चाहिए कि I want to make some money. एक लाख, दो लाख, तीन लाख, पांच लाख, दस लाख, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पचास लाख रुपया महीना तक रेवेन्यू करने वाले अब IBC हो गए हमारे साथ। बहुत सारे।
तो ये है IBC मॉडल जिसको आप डिटेल में समझाने वाला हूं, और आगे समझाने के लिए ना मैं किसी एक इंसान को अनम्यूट करूंगा, तो अनम्यूट करूंगा और आपसे बात करके पूरे IBC मॉडल को समझाऊंगा।
IBC है इंडिपेंडेंट।
जितने भी लोग जूम पे हैं, अगर आप में से कोई भी वीडियो पे है तो चैट पर यस लिख दीजिए, मैं आपको अनम्यूट करूंगा और आपसे बात करके अभी पूरे IBC मॉडल को डिटेल में समझाऊंगा। तो अगर आप वीडियो पे हो जल्दी से चैट पर यस लिख दो मुझे, अगर आप वीडियो पे हो जल्दी से चैट पर यस लिख दो मुझे। Yes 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 yes, okay okay okay, ठीक है। राहुल जी को देख पा रहा हूं मैं, रविंदर जी को देख पा रहा हूं मैं, काफी सारे लोग वीडियो पे हैं। अमित जी को देख पा रहा हूं मैं, विनीत जी बरेली से। विनीत जी मैंने आपको अनम्यूट का रिक्वेस्ट दिया है, देखिए आप अनम्यूट कर पा रहे हैं विनीत जी? नहीं कर पा रहे हैं आप, कोई बात नहीं, जल्दी से किसी और को करते हैं। ओके, अनुपम जी को देख पा रहा हूं मैं, अनुपम गोमासे जी। अनुपम जी मैंने आपको अनम्यूट का रिक्वेस्ट भेजा है, आप अनम्यूट कर पा रहे हैं? चेक कीजिए एक बार। नहीं कर पा रहे हैं। पीयूष कुमार जी को देख पा रहा हूं मैं। पीयूष जी मैंने आपको अनम्यूट का रिक्वेस्ट भेजा है, देखिए आप अनम्यूट कर पा रहे हैं पीयूष जी? जी आवाज आ रही है आपको?
हाँ हेलो।
हाय पीयूष जी, कहाँ से हैं आप?
मैं सर गाजियाबाद से हूँ।
गाजियाबाद से। क्या करते हो आप अभी?
सर मैं जो है अ, एक कंपनी में काम करता हूँ as a digital market Cosmocrat software में।
As a digital marketer काम। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। कहाँ की कंपनी है ये?
ये सर नोएडा की।
नोएडा की। विवेक बिंद्रा जी को कब से देख रहे हो आप यूट्यूब पे?
सर मेरे को तीन चार साल हो गए।
तीन चार साल से देख रहे हो आप उनको?
हाँ जी।
वेरी नाइस पीयूष भाई। अभी मुझे आपसे एक हेल्प चाहिए, मेरी एक मदद करेंगे आप?
जी बिल्कुल।
हेल्प ये चाहिए कि अभी ना मैं आपसे बात कर करके पूरा IBC मॉडल को समझाऊंगा, ठीक है?
ओके।
और बीच बीच में आपसे पूछूंगा आपको समझ आ रहा है नहीं आ रहा है, यस नो, आपको बस मुझे जवाब देते जाना है, मेरे सवालों का डिटेल में समझाते जाना है। मैं जो भी पूछूंगा मुझे यस नो करके बताते जाना है, चलेगा?
ठीक है सर।
चलिए बहुत बढ़िया।
ओके ओके।
अमित जी लिख रहे हैं पीयूष जी मुस्कुराते नहीं है क्या? नहीं नहीं सर, मुस्कुराते हैं बिल्कुल। चलिए जल्दी से आगे चलते हैं और इसको डिटेल में समझते हैं।
<laughs> देखिए सर।
तो पीयूष जी इसको मैं तीन पार्ट में समझाऊंगा IBC मॉडल को। सबसे पहले मैं समझाऊंगा कोर्सेज के बारे में पीयूष सर, कि Bada Business में आज क्या क्या कोर्सेज हैं।
ओके।
आज कोर्सेज के दम पे ही पीयूष सर आज Bada Business कंपनी इतनी तेजी से आगे बढ़ते जा रही है। आज कोर्सेज के दम पे ही पिछले साल कंपनी ने पौने दो सौ करोड़ का रेवेन्यू किया, इस साल कंपनी पौने तीन सौ करोड़ का रेवेन्यू करने जा रही है। सब कुछ कोर्सेज के दम पे। IBC घर बैठे बैठे मोबाइल फोन से फ्रेंचाइज चलाते हैं, हर रोज अलग अलग कस्टमर्स आते हैं, अलग अलग व्यापारी, अलग अलग स्टूडेंट आते हैं, अलग अलग कोर्सेज के बारे में समझते हैं, खरीद के जाते हैं और एक IBC घर बैठे बैठे अच्छा इनकम करते हैं, ठीक है।
दूसरे पार्ट में समझाऊंगा पीयूष जी कि वर्किंग कैसे होती है, काम कैसे होता है, कैसे एक IBC घर बैठे बैठे काम करते हैं, क्या क्या सपोर्ट मिलता है, कहीं ऐसा तो नहीं बेचने वेचने का कोई काम है, कैसे एक लाख रुपए महीना आ जाता है, ये सारी चीजें समझाऊंगा, कितना कमीशन आता है, कितना मार्जिन आता है। और तीसरे पार्ट में समझाऊंगा कि किसका सिलेक्शन होता है, किसको रिजेक्ट कर दिया जाता है, ज्वाइनिंग फीस कितनी होती है, मनी बैक गारंटी क्या होता है। तीसरे पार्ट में ये चीजें मैं आपको डिटेल में समझाने वाला हूं। तो अगर आप लोग तैयार हो तो चैट पर जल्दी से मुझे यस लिख के बता दीजिए। अगर आप सब तैयार हैं चैट पर जल्दी से मुझे यस लिख के बता दीजिए। जल्दी से आगे चलते हैं। ठीक है, अब सबसे पहले कोर्सेज के बारे में समझते हैं। हमारा सबसे पहला कोर्स, हमारा सबसे सॉलिड कोर्स, मैं आप सबको बता दूं, business coaching programme. Business coaching programme हमारा दो साल का मैनेजमेंट प्रोग्राम है, जिसमें भारत के सत्तर अलग अलग कंपनीज के मालिक पढ़ाते हैं। इस पूरे दो साल के कोर्स में, इस पूरे दो साल के कोर्स में मैं आपको बताऊं, एंटरप्रेन्योरशिप, व्यापार, बिजनेस से रिलेटेड हर एक टॉपिक को हिंदी भाषा में सिखाया जाता है। और सिखाता कौन है? भारत के सत्तर अलग अलग कंपनीज के मालिक। कौन कौन? अमूल कंपनी का नाम सुना है आप सबने? चैट पर यस लिख के बताना एक बार। अमूल कंपनी का नाम सुना है आप सबने? अमूल कंपनी के मालिक आर एस सोधी Director आज हमारे प्रोफेसर हैं, हमारे कोर्स में पढ़ाते हैं। पतंजलि का नाम सुना है आप सबने? चैट पर यस लिख के बताइए। पतंजलि के आचार्य बालकृष्णा आज हमारे प्रोफेसर हैं, आज हमारे कोर्सेज में पढ़ाते हैं। पतंजलि के बाबा रामदेव आज हमारे प्रोफेसर। ओयो कंपनी का नाम सुना होगा आप सबने। ओयो के होटल में रुके हो कभी आप? ओयो के रितेश अग्रवाल आज हमारे प्रोफेसर हैं। साउमी के मनु जैन, जिन्होंने साउमी को बहुत तेजी से भारत में एक बड़ी कंपनी बना दी। एमआई का फोन, रेडमी का फोन आप सबने चलाया है? चैट पर एक बार यस लिख के, हाँ लिख के बताइए। एमआई के मनु जैन आज हमारे प्रोफेसर हैं। और ऐसे भारत के सत्तर अलग अलग कंपनीज के जो फाउंडर हैं, जो सीईओ हैं, आज वो हमारे कोर्स में प्रोफेसर हैं। ऐसा पूरी दुनिया में पहली बार हुआ है। बहरहाल जल्दी से आगे चलते हैं। अब विवेक बिंद्रा जी जब छोटे थे, विवेक बिंद्रा जी के बचपन में लखनऊ में जन्म हुआ था पीयूष जी उनका। कहाँ जन्म हुआ था पीयूष जी विवेक बिंद्रा जी का?
लखनऊ।
लखनऊ में। और जन्म होते ही ऐसा हुआ कि बचपन में ही उनके पिताजी का देहांत हो गया। और आप समझ सकते हो पीयूष सर की कितनी मुश्किल जिंदगी हो जाती है, कितनी कठिनाई आ जाती है, कितनी सारी, कभी बुआ जी के घर, कभी चाचा जी के घर, सिचुएशन ऐसी रही कि माता जी के साथ भी वो नहीं रह पाए।
जी। बिल्कुल सर। हुँ। अच्छा।
और बचपन से कभी स्कूल से निकाला गया फीस नहीं भरने की वजह से, कभी स्कूल से, धीरे धीरे जब होश में थोड़ा बहुत अपने आप को संभाला तो किताबें बेच बेच के, डिक्शनरी बेच बेच के अपनी पढ़ाई की, छोटा मोटा व्यापार कर करके अपने फीस को अरेंज किया। और बचपन से पीयूष भाई उनका सपना था कि जैसे आज मुकेश अंबानी जी फॉरेन जाके अच्छे कॉलेज से मैनेजमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप सीख के आए, जैसे रतन टाटा फॉरेन जाके अच्छे कॉलेज से व्यापार सीख के आए, मैं भी किसी अच्छे कॉलेज से फॉरेन में पढ़ाई करके आया।
हुँ।
और ग्रेजुएशन के बाद उन्होंने कई सारे कॉलेजेस में अप्लाई भी किया,
ओके।
सिलेक्शन भी हुआ, East of London business school में जाने के लिए तैयार भी थे, आईसीआईसीआई बैंक में लोन अप्लाई किया, पंद्रह लाख का लोन रिजेक्ट हो गया, जिसके चलते वो पढ़ने नहीं जा पाए, उनका बचपन का सपना टूट गया। और उस दिन डॉक्टर विवेक बिंद्रा जी ने एक ही कसम खाई कि अपनी पूरी जिंदगी लगा दूंगा भारत के एक एक व्यापारी को, एक एक स्टूडेंट को, एक एक जॉब करने वाले इंसान को बिजनेस करना सिखाऊंगा, व्यापार करना सिखाऊंगा, हिंदी भाषा में सिखाऊंगा। और पिछले पंद्रह सालों से डॉक्टर विवेक बिंद्रा बहुत तेजी से इसी मिशन में काम कर रहे हैं पीयूष जी।
ओके।
और आज पीयूष जी विवेक बिंद्रा जी के लिए बहुत आसान था एक बड़ा सा एमबीए कॉलेज खोल देना, भारत के जितने भी अमीर घरों के बच्चे हैं उन सबको बुला के बिजनेस एंड एंटरप्रेन्योरशिप सिखाना। लेकिन पीयूष जी विवेक बिंद्रा जी ने ऐसा नहीं किया। आप बता सकते हो क्यों नहीं किया?
हम्म, क्यों सर?
क्योंकि पीयूष जी उनका बचपन से एक ही सपना था कि एक मिडिल क्लास फैमिली के इंसान को, एक आम व्यापारी को, एक आम स्टूडेंट को बिजनेस करना सिखाऊं। आज 40 लाख 50 लाख रुपए की फीस लेके तो सिखाना आसान है अमीर लोगों को, लेकिन एक मिडिल क्लास फैमिली के आदमी को लाखों में नहीं हजारों में सिखाऊं। और इसीलिए ये पूरा का पूरा जो दो साल का कोर्स है, जिसमें भारत के सत्तर अलग अलग कंपनीज के मालिक आज हमारे प्रोफेसर हैं, ये पूरा का पूरा दो साल का कोर्स, इसकी दो साल की फीस सिर्फ छत्तीस हजार रुपए है। और उसमें भी आज एक स्टूडेंट को फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप दी जाती है जो भी चौबीस साल से नीचे है, यानी कि सिर्फ अठारह हजार रुपए, हजार रुपए महीने से भी कम। समझ आ रहा है पीयूष जी?
ओके। जी बिल्कुल।
अभी जल्दी से आगे चलते हैं। इसके साथ साथ आज हमारे 130 से ज्यादा अलग अलग प्रॉब्लम सॉल्विंग कोर्सेज लॉन्च हो चुके हैं।
ठीक है।
यानी कि पिछला जो कोर्स था वो तो दो साल का था पीयूष जी, बाकी के सारे कोर्सेज दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, दस दिन के अलग अलग कोर्सेज हैं।
ओके।
जैसे कि how to start a startup, एक स्टार्टअप को कैसे स्टार्ट किया जाता है, एक स्टार्टअप को कैसे बिल्ड किया जाता है, एक मिडिल क्लास फैमिली का आदमी स्टार्टअप कैसे शुरू कर सकता है, पर्सनालिटी कैसे डेवलप की जाती है, पैसिव इनकम कैसे कमाया जाता है, बिजनेस को पीयूष जी ऑटोमेट कैसे किया जाता है, स्टॉक मार्केट शेयर मार्केट में कैसे एक सक्सेसफुल इन्वेस्टर बन सकता है एक आम आदमी, वर्किंग कैपिटल धंधे में कैश कैसे मैनेज करते हैं।
ओके। ओके।
आज डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर दस से ज्यादा कोर्सेज हमारे लॉन्च हो चुके हैं। एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनेस कैसे किया जाता है, फंड कैसे रेज किया जाता है, आज कपड़े का बिजनेस कैसे करते हैं, आज रिटेल बिजनेस कैसे करते हैं, आज एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनेस कैसे करते हैं, आज एक दुकान को प्रॉफिटेबल कैसे बनाया जाता है, एक दुकान से सौ दुकान कैसे खोला जाता है, आज बिना पैसे के बिजनेस कैसे किया जा सकता है, बिना पैसे के मार्केटिंग कैसे की जाती है, सेल्स कैसे बढ़ाया जाता है, एम्प्लॉय कैसे हायर किया जाता है। आज बिजनेस के हर एक टॉपिक पे आज हमारे कोर्सेज लॉन्च होते जा रहे हैं पीयूष जी। अब हर रोज अलग अलग व्यापारी या अलग अलग जॉब करने वाले लोग कॉल करते हैं, अलग अलग कोर्सेज के बारे में समझते हैं, एक IBC से खरीद के जाते हैं। पीयूष जी यहां तक समझ आ रहा है आपको? अब ये तो वो कोर्सेज हैं जो व्यापारी के लिए, जो स्टूडेंट्स के लिए, ग्रेजुएशन के बाद के स्टूडेंट्स के लिए, लेकिन आज हम हजारों स्कूल गोइंग बच्चों की भी मदद कर चुके हैं पीयूष जी।
जी सर।
पूछिए कैसे?
कैसे सर?
क्योंकि हमने लॉन्च किया Bada Business जूनियर, और Bada Business जूनियर में आज एक भारत के हजारों बच्चे आज बहुत तेजी से ग्रो कर पा रहे हैं। Bada Business जूनियर में आज एक बच्चा अगर चाहे तो नर्सरी से लेके बारहवीं तक की पढ़ाई, नर्सरी से लेके बारहवीं तक की पढ़ाई घर बैठे बैठे बिना स्कूल गए कर सकता है। और आज सबसे अच्छी बात क्या है, स्कूल जाना तो अच्छी बात है, मैं सपोर्ट करता हूं, लेकिन बच्चे को जिंदगी में कभी ट्यूशन जाने की, कोचिंग जाने की जरूरत नहीं पड़ती। और आज सिर्फ सीबीएसई बोर्ड में नहीं, सीबीएसई, आईसीएसई, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला, महाराष्ट्र, नेपाल, राजस्थान, गुजरात, पंजाब, तेलंगाना, उत्तराखंड जैसे 22 अलग अलग बोर्ड्स में आज हम Bada Business जूनियर को लॉन्च कर चुके हैं। अब पीयूष जी पूछो सबसे अच्छी बात क्या है?
क्या है सर सबसे अच्छी बात?
जैसे हाथ हिला के पूछो सबसे अच्छी बात क्या है?
क्या है सर सबसे अच्छी बात?
सबसे अच्छी बात यह है कि एग्जाम के साथ भी, एग्जाम के बाद भी। इसका क्या मतलब? यानी कि एक बच्चे को बचपन से क्लास में टॉप करना, एग्जाम्स क्लियर करना, एकेडमिक्स तो सिखाते ही सिखाते हैं, लेकिन आज एक बच्चे को बचपन से बिजनेस माइंडेड बनाते हैं, उसको व्यापार सिखाते हैं, हर क्लास में लेवल बाय लेवल उसको बिजनेस स्ट्रेटेजी सिखाते हैं, ताकि ग्रेजुएशन के बाद उसको नौकरी ना करनी पड़े, उसको पता हो मुझे खुद का व्यापार कैसे शुरू करना है। और आज सीबीएसई ने खुद अप्रूव कर दिया कि बिल्कुल इसी पढ़ाई की जरूरत है आज भारत देश के बच्चों को, प्रैक्टिकल केस स्टडी बेस्ड पढ़ाई की। आज पचास हजार से ज्यादा वीडियोस, तीन हजार से ज्यादा किताबों के साथ, भारत के बेस्ट टीचर्स एंड ट्रेनर्स के साथ, टॉपर्स के आंसर शीट के साथ आज हमने लॉन्च किया Bada Business जूनियर। अब आज आपसे पीयूष जी एक सवाल पूछता हूं कि आज आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं क्लास के जो बच्चे हैं, आज उनकी मंथली ट्यूशन फीस चार हजार, पांच हजार रुपए महीना होती है सारे सब्जेक्ट्स को मिला के। सही कह रहा हूं मैं?
जी सर।
जी सर। अब यही सवाल मैं आप सबसे भी पूछ रहा हूं, आज आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं क्लास के जो बच्चे हैं, आज उनकी मंथली ट्यूशन फीस चार हजार, पांच हजार, छह हजार रुपए महीना होता है सारे सब्जेक्ट्स को मिला के। वो भी अगर दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर जैसे शहरों में हो तो दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार रुपए तक आज मंथली ट्यूशन फीस है। सही कह रहा हूं मैं? चैट पर एक बार यस लिख के बताइएगा। Yes, yes, yes. लेकिन आज Bada Business जूनियर की फीस तीस हजार रुपए महीना नहीं है, Bada Business जूनियर की फीस पच्चीस हजार रुपए महीना नहीं है, Bada Business जूनियर की फीस पंद्रह हजार रुपए महीना नहीं है, आज Bada Business जूनियर की फीस सिर्फ सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए है। बताइए पीयूष जी, कम है या बहुत ज्यादा है?
सर ये मंथली है?
सालाना। बिल्कुल सही सवाल पूछा है पीयूष जी आपने। आज Bada Business जूनियर की फीस पूरे साल भर की फीस सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। अब बताइए फीस कम है कि ज्यादा है?
सर ये तो बहुत कम है फिर। मुझे लगा कि ये मंथली फीस है।
यस, बहुत ज्यादा कम है। आज हजार रुपए महीने से भी कम में हम लेके आ रहे हैं, पूरे भारत में एक रेवोल्यूशन लेके आ रहे हैं हम। बहरहाल जल्दी से आगे चलते हैं और उसको और डिटेल में समझते हैं। आज कई अलग अलग हमारे बिजनेस ट्रेनिंग प्रोग्राम, बिंद्रा जी का सबसे बड़ा लीडरशिप प्रोग्राम। आज जल्दी से सारे कोर्सेज के दाम बता रहा हूं क्योंकि अब जल्दी से मैं IBC का पूरा काम समझाने वाला हूं आपको दूसरे पार्ट में। अभी जितने भी मैंने 130 अलग अलग कोर्सेज बताए ना पीयूष जी, दो दिन, चार दिन, दस दिन वाले, वो सारे के सारे पांच हजार से पच्चीस हजार के बीच में उनकी फीस होती है।
हम्म।
जो एक साल वाला कोर्स बच्चों वाला बताया ना, नर्सरी से बारहवीं तक किसी भी क्लास का, वो सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का होता है। जो दो साल वाला बिजनेस कोचिंग प्रोग्राम बताया वो अठारह हजार का स्टूडेंट के लिए, छत्तीस हजार का एंटरप्रेन्योर के लिए होता है, जो दो साल वाला कोर्स बताया था सबसे पहले। इसके साथ साथ आज भारत के ढाई सौ से ज्यादा कॉलेजेस में आज हमारे मोबाइल ऐप से बच्चों को पढ़ाया जाता है। आज भारत में पंद्रह सौ ज्यादा पंद्रह सौ से ज्यादा कॉर्पोरेट कंपनीज में विवेक बिंद्रा जी की ट्रेनिंग चलती है। बहरहाल जल्दी से अब दूसरे पार्ट में चलते हैं। दूसरा पार्ट क्या है, एक IBC काम कैसे करता है, कमाता कैसे है। अगर आप सब एक्साइटेड हो इसको समझने के लिए तो चैट पर जल्दी से एक्साइटेड लिख के बता दो मुझे, क्योंकि अब मैं समझाने वाला हूं एक IBC काम कैसे करता है और कमाता कैसे है। पीयूष जी एक्साइटेड हो जानने के लिए? चलिए तो जल्दी से इसको आगे और डिटेल में समझते हैं।
जी सर बहुत।
अभी इसको समझाने के लिए पीयूष जी सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि विवेक बिंद्रा जी को भारत देश में आज चालीस करोड़ लोग जानते हैं। कितने लोग जानते हैं पीयूष जी?
चालीस करोड़।
चालीस करोड़। लेकिन आज चालीस करोड़ लोगों को IBC के लिए सेलेक्ट नहीं किया जा रहा है। बीस करोड़ भी नहीं, पांच करोड़ भी नहीं, एक करोड़, पचास लाख, दस लाख, पांच लाख, चार लाख, तीन लाख भी नहीं, कुछ हजार लोगों को IBC बनने का मौका मिल रहा है जो पूरी जिंदगी विवेक बिंद्रा जी के साथ जुड़ के अच्छी इनकम कमा पाएंगे। अब सबसे पहला सवाल पीयूष जी मन में आता है, कहीं ऐसा तो नहीं कि बेचना पड़ेगा, कहीं ऐसा तो नहीं अनजान लोगों के पास जाके खुद से अनजान लोगों को कॉल लगा लगा के बेचना पड़ेगा, कहीं ऐसा तो नहीं घर घर जाके बेचना पड़ेगा।
ओके।
मन में सवाल आता है ना पीयूष जी? आप सबसे भी पूछ रहा हूं मैं, मन में ही है, आप सबसे भी पूछ रहा हूं, आप सबके मन में भी सवाल आता होगा ना, कहीं ऐसा तो नहीं भाई कुछ बेचने का काम है, कहीं अनजान लोगों के घर घर जाके ठकठका नाम ना पड़े, अनजान रिश्तेदारों को कॉल ना लगाना पड़े, कहीं ऐसा तो नहीं कि अनजान नंबर्स निकाल के कॉल, कुछ भी नहीं।
जी सर है मन में।
कस्टमर्स खुद आते हैं, खुद समझते हैं, एक IBC से खुद खरीद के जाते हैं। कंसल्टेंट का काम है, डॉक्टर की तरह काम करता है एक IBC, ये सबसे बड़ा फायदा है। अभी इसमें पीयूष जी सबसे पहले पीयूष जी कोई बात कर रहा है उनको जल्दी से बोल दीजिए चुप हो जाने, अनम्यूट कर लीजिए अपने आप को पीयूष जी, आवाज आ रही है?
ठीक है मैंने बोल हाँ।
चलिए जल्दी से आगे इसको और डिटेल में समझते हैं।
हाँ सर ठीक है ठीक है।
अभी अभी ऐसा कैसे होता है, इसको डिटेल में समझते हैं। आज हर रोज एक IBC को खुद ही से कस्टमर्स कॉल करते हैं, खुद ही से कोर्सेज खरीद के जाते हैं। समझना चाहोगे इसको?
अभी इसको समझते हैं डिटेल में। अब इसको समझाने के लिए पीयूष जी मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा। पीयूष जी, क्या आपने कहीं भी फेसबुक पे, इंस्टा पे, गूगल पे, यूट्यूब पे कहीं भी विवेक बिंद्रा जी का एक वीडियो देखा था, जहां एक दो मिनट के वीडियो में आपने IBC के बारे में सुना होगा, IBC के बारे में जाना होगा, और जानने के बाद या तो आपने नंबर पे कॉल लगा दिया होगा या फिर आपने अप्लाई नाउ का फॉर्म भर दिया होगा IBC के बारे में जानने के लिए।
हाँ जी।
हुआ था ऐसा?
हाँ जी, ऐसे ही हुआ था।
हाँ जी। अभी आप सबसे भी पूछ रहा हूं, आप सबने भी कहीं ना कहीं विवेक बिंद्रा जी का वीडियो देखा होगा, वीडियो देखने के बाद या तो आपने अप्लाई नाउ का फॉर्म भर दिया होगा या फिर नंबर पे कॉल लगा दिया होगा। ऐसा हुआ था? चैट पर एक बार यस लिख के समझा दीजिए। कमलेश कुमार जी बिल्कुल यस यस यस। तो जैसे आप लोगों ने कहीं ना कहीं एक दो मिनट का वीडियो देखा, वीडियो देखने के बाद या तो खुद से कॉल लगा दिया या तो खुद से अप्लाई नाउ का फॉर्म भर दिया IBC के बारे में जानने के लिए, समझने के लिए। अब जैसे आप लोग तो IBC जानने आए हो, वैसे ही आज भारत में हर एक अलग अलग व्यापारी, अलग अलग स्टूडेंट, अलग अलग जितने भी हमारे पीयूसी कोर्सेज है ना 130, हर एक अलग अलग कोर्स का ऐसे ही अलग अलग वीडियो होता है, जिस वीडियो पे आपका नंबर एडिट करके उसको फेसबुक पे, इंस्टा पे, गूगल पे, यूट्यूब पे, लिंक्डइन पे प्रमोट किया जाता है। आपका व्हाट्सएप लिंक लगा के अप्लाई नाउ के फॉर्म में उसको हर जगह पे प्रमोट किया जाता है, जहां पे हर रोज हजारों लोग देखते हैं और सैकड़ों लोग कॉल करते हैं, सैकड़ों लोग कॉल करते हैं अलग अलग कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, समझने के लिए। अब पीयूष जी पूछो कि मुझे तो डिजिटल मार्केटिंग नहीं आती, खैर आप तो डिजिटल मार्केटर ही हो, बट फिर भी कोई आम आदमी बोले कि सर मुझे तो डिजिटल मार्केटिंग नहीं आती, पूछो एक बार पीयूष जी,
हाँ जी सर। कैसे होगा वो?
पूछो कि सर मुझे तो डिजिटल मार्केटिंग नहीं आती, कैसे होगा?
मु- मुझे नहीं आती।
भारत के आज सैकड़ों अलग अलग डिजिटल मार्केटर्स आज हमारी टीम में काम करते हैं, जो हर एक IBC को डिजिटल मार्केटिंग का सपोर्ट देते हैं। आपको खुद से करने की जरूरत नहीं है, वो खुद आपका नंबर लेते हैं, वो खुद अप्लाई नाउ का फॉर्म लगाते हैं, वो खुद फेसबुक, इंस्टा, गूगल, यूट्यूब हर जगह पे प्रमोट करते हैं और इंक्वायरी सीधा आपके पास आती है। किसके पास आती है? आपके पास आती है।
मेरे पास।
अब इसमें सबसे बड़ा फायदा पीयूष जी पूछो, IBC बिजनेस का सबसे बड़ा फायदा क्या है?
IBC का सबसे बड़ा फायदा क्या है?
सबसे बड़ा फायदा पीयूष भाई ये है कि आज अगर आप एक किराना दुकान खोलने जाओ गाजियाबाद में, तो एक अच्छा सा किराना दुकान खोलने में कितना खर्चा आएगा?
हम्म हम्म। सर अमूमन मतलब कहीं ना कहीं मेरे को दो तीन लाख रुपए तो मिनिमम तो चाहिए।
गाजियाबाद में दो तीन लाख रुपए में तो नहीं खोल पाओगे आप, गाजियाबाद में तो मिनिमम दस लाख चाहिए।
अच्छा।
हाँ, अगर आप कोई गांव में होगे तो किसी गांव में खोलने में आज माल मंगाने से लेके दुकान खोलने से लेके सारा इन्वेंट्री लाने से लेके सारा खर्चा मिला के दो तीन लाख रुपए में आप खोल सकते हो। फिर भी मैं मान के चलता
हाँ, इन्वेंट्री वगैरह का लगा दें और हम्म तो दस लाख तो हो जाता है।
जी हाँ, इन्वेंट्री लगा दे तो दस लाख रुपए हो जाता है।
हम्म।
आपने बस दुकान खोलने का एक आइडिया बताया, ठीक है।
हम्म।
अब एक, एक दुकान चलो आपने पीयूष भाई खोल भी लिया, लेकिन एक दुकान खोलने के बाद ऐसा तो नहीं है ना कि जीवन में दोबारा एक भी रुपया नहीं लगाना पड़ेगा और पैसा आते रहेगा।
हाँ जी, हाँ जी। हम्म।
हर महीने आपको माल खरीद के लाना पड़ेगा, दो तीन लाख रुपए का दुकान में रखना पड़ेगा, पूरे महीने बैठ के बेचना पड़ेगा, तब जाके कहीं तीस हजार चालीस हजार रुपए महीना बचेगा। सही कह रहा हूं मैं?
Right sir, right.
Right sir. लेकिन आज Bada Business में सबसे बड़ा फायदा यही है, Bada Business में सबसे बड़ा फायदा यही है कि आज आपको IBC बनने के लिए अगर सेलेक्ट कर लिया गया तो आपको 20 लाख, 30 लाख, 10 लाख रुपए नहीं लगाने पड़ते। बहुत छोटी सी फीस होती है, ये पैसा भी वापस लौटा दिया जाता है। दूसरा फायदा, आपको जीवन में दोबारा जो लगाया वो तो वापस हो ही गया, दोबारा एक भी रुपया Bada Business को नहीं देना पड़ता। समझ आ रहा है पीयूष जी?
ओके।
ना ही आपको दुकान खोलना पड़ता है, ना ही माल खरीदना पड़ता है, कुछ नहीं करना पड़ता, घर बैठे बैठे काम करना पड़ता है।
ओके।
बस एक खर्चा है जो एक IBC को हर महीने करना पड़ता है पीयूष जी, पूछो क्या?
क्या सर?
वो है डिजिटल मार्केटिंग का बजट। आपको तो खैर पता ही होगा, आज बाकी सबको ही पता होगा, एक बार चैट पर यस लिख के बताइएगा। आज फेसबुक पे कोई भी वीडियो प्रमोट करने के लिए, ऐड चलाने के लिए, यूट्यूब पे कुछ भी प्रमोट करने के लिए, गूगल पे कुछ भी ऐड चलाने के लिए, आज फेसबुक और गूगल एक फीस लेते हैं, बजट लेते हैं, पता है आपको? अब वो जो फीस है, वो जो बजट है, बस वो एक IBC को खुद से लगाना पड़ता है।
जी सर।
वो भी कितना लगाना पड़ता है वो भी मैं साफ साफ बता रहा हूं। मान लीजिए पीयूष जी आज आप पचास हजार रुपए महीना पार्ट टाइम में IBC बन के कमा रहे हैं, तो जो लोग पार्ट टाइम में काम कर रहे हैं, पचास हजार महीना कमा रहे हैं, वो हर महीने अपनी इनकम का दस परसेंट यानी कि चार से पांच हजार रुपए डिजिटल मार्केटिंग में लगाते हैं, ठीक है।
हम्म।
अब जो IBC आज फुल टाइम काम कर रहे हैं, एक लाख रुपए, सवा लाख रुपए महीना कमा रहे हैं, वो अपने इनकम का आठ से दस परसेंट यानी कि आठ दस हजार रुपए डिजिटल मार्केटिंग में लगाते हैं, जहां से हर रोज उनके पास पचास से साठ कस्टमर की कॉल आती है।
ओके।
कितनी आती है? जो पचास हजार कमा रहे हैं, चार पांच महीने लगा रहे हैं, उनको हर महीने तीस से पैंतीस कस्टमर, और जो एक लाख सवा लाख महीना कमा रहे हैं, फुल टाइम काम कर रहे हैं, पचास से साठ कस्टमर की कॉल आती है।
50 से 60।
लेकिन एक नया IBC जिसको पहले महीने में, तो पहले महीने में सिर्फ तीन से साढ़े तीन हजार रुपए की बजट लगाना पड़ता है, जहां से हर रोज बीस से पच्चीस कस्टमर की इंक्वायरी आ जाती है। कितनी आती है?
20 से 25।
बीस से पच्चीस कस्टमर की इंक्वायरी आती है। अब एक चीज बताना पीयूष जी कि अगर आपको सारा कुछ सिखाया जाए, ट्रेनिंग दिया जाए, कस्टमर से बात करने के लिए सारे ट्रेनर्स मिलकर आपको ट्रेनिंग दें, तो कस्टमर से बात करना तो सीख ही जाओगे ना।
हाँ जी सर।
अब ट्रेनिंग कैसे होती है? तो विवेक बिंद्रा जी की कंपनी में जिन्होंने हजारों व्यापारियों को सिखाया, आप इमेजिन कर सकते हो कि अपनी ट्रेनिंग कितनी मजबूत करते होंगे, राइट?
बिल्कुल।
बहुत जबरदस्त ट्रेनिंग होती है अपने IBC की, और ऑनलाइन ट्रेनिंग तो जीवन भर चलती ही चलती है, लेकिन अगर आप दिल्ली आ सकते हो तो physically doctor Vivek Bindra sir के ऑफिस में आपकी तीन दिन की फिजिकल ट्रेनिंग होती है। अब कैसा लगेगा पीयूष जी आपको अगर विवेक बिंद्रा सर से मिलने का मौका मिले?
सर मैं तो मिलना चाहता हूँ, मेरे को हम्म, बहुत अच्छा लगेगा।
बहुत अच्छा लगेगा, मिलना चाहते हैं।
हम्म।
अभी आप सबसे पूछता हूं मैं, कैसा लगेगा आप सबको अगर विवेक बिंद्रा सर से आपको मिलने का मौका मिले सामने? चैट पर एक बार जल्दी से मुझे लिख के बताइए कैसा लगेगा आपको अगर विवेक बिंद्रा सर से मिलने का मौका मिले। तो जिन भी सौ लोगों का सिलेक्शन होता है दिल्ली में विवेक बिंद्रा सर के ऑफिस में तीन दिन की फिजिकल ट्रेनिंग होती है, जहां पे विवेक बिंद्रा सर मिलते भी हैं, ट्रेनिंग भी देते हैं, फोटोज भी खिंचाते हैं और सारे ट्रेनर्स भी वहां पे ट्रेनिंग देते हैं। अच्छा पीयूष जी, कैसी ट्रेनिंग होती है देखना चाहोगे एक बार?
जी सर जी।
जी सर, तो जल्दी से मैं आपको तब तक वो वीडियो दिखा रहा हूं कि किस तरीके से ट्रेनिंग होती है बड़ा बिजनेस के हेड ऑफिस में, और उसके बाद बाकी का IBC का काम समझाऊंगा। मेरे पास सिर्फ 40 मिनट और बचे हैं, तो ध्यान से एक एक चीज को समझते जाइएगा, लिखते जाइएगा। मुश्किल से 40 मिनट और बचे हैं, बहुत तेजी से समझाना है, तो जल्दी से एक एक चीज समझते जाइए। बहरहाल जल्दी से इस वीडियो को देखते हैं।
गुड मॉर्निंग गाइस, मेरा नाम हरपाल मौर्य है।
मेरा नाम अमनिंद्र कुमार है।
मेरा नाम रितु सिंह है।
My self M H Belim.
इन तीन दिनों में मैंने बहुत कुछ लर्न किया, बहुत नॉलेज ली।
जब आप डिजिटली करते हो तो वहाँ पे कहीं ना कहीं लिमिटेशन आ जाती है, आप सवाल ही नहीं पूछ पाते हो। बट फिजिकली आने से फ़ायदा ये होता है कि आपको एक माहौल मिलता है, आपके डाउट्स तुरंत वन टू वन आप उनसे क्लियर कर सकते हो।
यहाँ लर्निंग और अर्निंग दोनों है और इतने बड़े बड़े मोटिवेटर, बड़े बड़े सर, अफसर, सब ने हमको इतना ट्रेन किया तीन दिन के अंदर। NHIT की जो ट्रेनिंग है ये इतनी सपोर्टिव है, इतना सपोर्ट सिस्टम इतना जबरदस्त है।
न रुकेंगे न थकेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे।
ऐसा ऑर्गेनाइजेशन, ऐसा सिस्टम और ये ऐसी NHIT कभी देखा नहीं।
इतकं जबरदस्त वाटलेलं आहे N H N H I T session की मस्त, एकदम जबरदस्त।
Thank you so much Vivek Bindra sir का।
Thank you Vivek Bindra sir, इतना मोटिवेट करने के लिए, इतना इंस्पायर करने के लिए। Thank you, thank you, thank you so much.
तो बहुत जबरदस्त ट्रेनिंग होती है, मतलब ऐसा होता है कि आप आते कुछ और हो और आप जाते कुछ और। तो इसको ध्यान से आगे समझते जाइए। अब ट्रेनिंग कैसे होती है समझ में आ गया। पीयूष जी, कस्टमर कैसे आते हैं आपको समझ में आ गया, राइट? समझ में आ गया। आपको अनम्यूट का रिक्वेस्ट भेज दिया है पीयूष जी मैंने। अभी आगे ध्यान अभी आगे इसको ध्यान से डिटेल में समझते हैं।
हाँ जी सर।
अभी पीयूष जी, हर रोज अगर आपको ट्रेनिंग मिले, सिखाया जाए, तो कस्टमर से बात करना तो सीख ही जाओगे ना?
हाँ जी।
अभी फिर भी नहीं सीख पाए तो पूछो क्या होगा?
क्या होगा?
तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि आपको भारत के टॉप अलग अलग IBC managers मिलते हैं, भारत के टॉप अलग अलग सेल्स प्रोफेशनल्स, मास्टर्स, कंसल्टेंट्स होते हैं IBC मैनेजर, जो हर एक कस्टमर से बात करने में आपको conference call, video call, webinar का सपोर्ट देते हैं।
Good morning guys.
ये सबसे बड़ा फायदा है IBC बनने का, सबसे बड़ा फायदा है IBC.
ओके।
और ऐसा नहीं कि 10 बजे से 5 बजे तक, सुबह 8 बजे से लेके रात के एक एक बजे तक IBC मैनेजर आपको conference call, video call, webinar का सपोर्ट देते हैं। इसी के चलते आज एक IBC आज एक पहले महीने से इतनी तेजी से ग्रो कर जाता। अभी पीयूष जी आपसे एक सवाल पूछता हूं, अगर रोज 15 दिन 20 दिन स्टार्टिंग के एक महीने तक अगर रोज आपको 20-25 कस्टमर से कॉन्फ्रेंस कॉल, वीडियो कॉल करने का मौका मिले, तब तो कस्टमर से बात करना सीख ही जाओगे ना।
हाँ जी सर, सीख सकते।
अब मान लीजिए पीयूष जी आज आपका सिलेक्शन हो गया, आपकी 3 दिन की ट्रेनिंग हो गई और पहले दिन आपको 15 कस्टमर ने इंक्वायरी करी। अब पहले कस्टमर ने बोला कि पीयूष जी मैं विवेक बिंद्रा जी का 5 साल से फैन हूं, मेरा कपड़े का अच्छा बिजनेस चल रहा है, होलसेलर हूं मैं, माल भेज देता हूं लेकिन टाइम पे पैसा नहीं आता कई बार, तो वर्किंग कैपिटल की बहुत दिक्कत होती है, धंधे में कैश मैनेज करने में बहुत दिक्कत होता है। तो पीयूष जी मुझे बिंद्रा जी का एक वीडियो दिखा था अभी जिसमें वो वर्किंग कैपिटल वाले कोर्स के बारे में बता रहे थे, मुझे इस कोर्स के बारे में बताइए। अब पीयूष जी आपका पहला दिन है, आपने क्या किया, आपने IBC मैनेजर को कॉन्फ्रेंस कॉल पे लिया, IBC मैनेजर ने पीयूष जी कस्टमर को सब कुछ समझाया, कस्टमर खरीद के गए और सारा का सारा कमीशन पीयूष जी किसके अकाउंट में?
किसके अकाउंट में?
आपके अकाउंट में, यानी कि IBC के अकाउंट। अभी पीयूष जी अगले कस्टमर ने बोला कि पीयूष जी मेरा विवेक बिंद्रा जी की टीम से बात हो रही है। हाँ जी सर, पीयूष बोल रहा हूँ विवेक बिंद्रा जी की टीम से। पीयूष जी मेरा जो है रेस्टोरेंट का बिजनेस है, अच्छा चल रहा है, बहुत तेजी से रेस्टोरेंट को स्केल कर पा रहा हूँ, लेकिन ऐसा है कि 10 साल से एक ही दुकान में बैठा हुआ हूँ, बिंद्रा जी को 3 साल से फॉलो कर रहा हूँ, तो मुझे ये जानना है कि मैं कैसे एक दुकान से 10 दुकान खोल पाऊंगा, कैसे बिजनेस को ऑटोमेट कर पाऊंगा।
हम्म। हम्म।
बिंद्रा जी का भी मैंने वीडियो देखा जिसमें वो बता रहे थे कि बिजनेस को ऑटोमेट कैसे किया जाता है, मुझे इस कोर्स के बारे में ट्रेनिंग के बारे में। अब पीयूष जी आपने क्या किया, आपने IBC मैनेजर को कॉन्फ्रेंस कॉल पे लिया, IBC मैनेजर ने कस्टमर को सब कुछ समझाया, कस्टमर खरीद के गए और सारा का सारा कमीशन पीयूष जी किसके अकाउंट में?
मेरे।
Yes Piyush ji very smart, आपके अकाउंट में। अभी अगले कस्टमर ने पीयूष जी बोला कि मेरा बच्चा जो है 5वीं क्लास में है, मुझे Bada Business जूनियर के बारे में जानना है। आपने कॉल पे लिया, समझाया, गए और कमीशन किसके अकाउंट में पीयूष जी? आपके अकाउंट।
मेरे।
अभी महीने के स्टार्टिंग में 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन हर रोज conference call, video call, webinar का सपोर्ट मिले, तब तो पीयूष जी कस्टमर से बात करना आप खुद भी सीख जाओगे ना।
हाँ सर।
हाँ सर, फिर भी नहीं सीख पाए तो पीयूष जी फिर पूछो क्या होगा?
क्या होगा?
तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि आपको सिर्फ एक महीने के लिए नहीं, एक साल के लिए नहीं, पूरी जिंदगी भर के लिए डेडिकेटेड IBC मैनेजर का सपोर्ट मिलता है, जो हर जगह हर समय आपको गाइड करते हैं, आपको सिखाते हैं, कैसे सपोर्ट करते हैं हर जगह पे हर स्टेज में, ताकि आप एक सफल IBC बन पाओ, आप 1 लाख, 1.5 लाख, 3 लाख महीना कमा पाओ। समझ आ रहा है पीयूष जी?
जी सर, बिल्कुल।
अब पीयूष जी पूछो कि सर चलो मैं आगे अभी डिटेल में समझाऊंगा आपको। यहां तक तो आप सबको समझ में आ गया, चैट पर यस लिख के एक बार बता दो कि अगर IBC मैनेजर का रेगुलर सपोर्ट मिले, रोज conference call, video call, webinar का सपोर्ट मिले, तब तो कर ही लोगे ना। अभी जल्दी से आगे चलते हैं। अब पीयूष जी इसके बाद एक और चीज बता दूं कि ऐसा नहीं कि सिर्फ IBC मैनेजर, आपको लर्निंग सारथी मिलते हैं जो हर जगह पे आपको वन टू वन ट्रेनिंग देते हैं। आपको पर्सनल बिजनेस कोच मिलते हैं जो हर जगह पे वन टू वन आपको बिजनेस कोचिंग देते हैं, बिजनेस सिखाते हैं। आपको एक मोबाइल ऐप मिलता है वन अप, और एक मोबाइल ऐप, ये पूरा संसार है Bada Business का, एक मोबाइल ऐप से एक IBC पूरे Bada Business की फ्रेंचाइज संभालता है। आपको एक पर्सनल वेबसाइट भी दी जाती है जिस वेबसाइट से कोई भी कस्टमर इंक्वायरी करे, इंक्वायरी सीधा आपके पास आती है। इस वेबसाइट से कोई भी कस्टमर जाके कोई भी कोर्स खरीदे, कमीशन सीधा आपके पास आता है।
हम्म, मेरे अकाउंट। ओके।
इसके साथ साथ रीजनल ट्रेनिंग है, जोनल ट्रेनिंग है, regional manager, zonal manager, dedicated business coach, channel partner और IBC मैनेजर। IBC मैनेजर के वजह से ही आज मैं यहाँ पे आया हूं, यहां तक की जर्नी तय पर कर, कर पाया मैं, भारत का पहला IBC बना था। अब इतना सब समझने के बाद मन में एक और सवाल आता है पीयूष जी कि कमीशन कितना मिलता है, राइट?
हाँ सर।
इसको समझते हैं। अब इसके लिए मन में एक सवाल सबसे पहले मैं आपसे पूछता हूं पीयूष जी कि आज Bada Business के सारे कोर्सेज बनाने का खर्चा कंपनी उठा रही है, राइट?
हम्म।
आज Bada Business के सारे प्रोफेसर्स बनाने का खर्चा भी कंपनी उठा रही है, राइट?
ओके।
आज Bada Business के जितने भी अलग अलग टीवी शोज आ रहे हैं, जितने भी अलग अलग, हमारा अभी वेब सीरीज लॉन्च हुआ एमएक्स प्लेयर पे, बिजनेस बाजी, कई बॉलीवुड के एक्टर थे उसमें।
हम्म।
इसके साथ साथ अभी कई अलग अलग टीवी शोज पे आ, आ रहे हैं डॉक्टर विवेक बिंद्रा।
जी।
कपिल शर्मा शो आप में से कितने लोगों ने देखा? कपिल शर्मा शो पे डॉक्टर विवेक बिंद्रा जी आए थे। चैट पर एक बार यस लिख के बताइएगा जल्दी से। आपने देखा था पीयूष जी, कपिल शर्मा शो पे आए थे डॉक्टर विवेक बिंद्रा?
सर मैंने देखा था, पूरा पूरा वीडियो देखा, मेरे को बहुत अच्छा लगा।
बहुत अच्छा लगा। तो आज ऐसे ये तो चलो गए थे, लेकिन अपने कई ऐसे TV shows, web series launch होते जा रहे हैं, अगले एक साल में कई अलग अलग टीवी एडवर्टीजमेंट आने वाले हैं, तो ये सारा खर्चा पीयूष जी कंपनी कर रही है, राइट?
हम्म। हाँ।
लेकिन इन सब के बावजूद भी एक IBC को बिना कोई दुकान खोले, बिना कोई बहुत ज्यादा खर्चा किए, घर बैठे बैठे सीधा सीधा 33.33% का मार्जिन, यानी कि one third of the revenue एक IBC का अपना प्रॉफिट होता है, एक IBC का अपना मार्जिन। कैसा मार्जिन है पीयूष जी, बिना कोई खर्चा किए, बिना कोई बहुत ज्यादा एक्सपेंस किए, बताइए
हम्म। सर ये तो बहुत अच्छा है, मतलब वन थर्ड तो कोई कंपनी देती भी नहीं है, यहाँ पे मिल रहा है।
जी। वो भी बिना कोई खर्चा किए, बिना कोई दुकान खोले, बस एक बार फीस देनी होती है सिलेक्शन के बाद, वो भी वापस हो जाता है, मैं बताऊंगा। तो ये सबसे बड़ा फायदा है।
ओके।
बहरहाल जल्दी से आगे चलते हैं। अब पीयूष जी मन में एक सवाल आता है, जैसे आप इस मीटिंग में आ जाए हो ना, जैसे आप सब इस मीटिंग में आए हो, आज से एग्जैक्टली तीन साल पहले मैं भी इसी मीटिंग में आया था, भारत का सबसे पहला IBC बना था मैं।
हम्म।
तो जब मैं इस मीटिंग में आया पीयूष जी, तो मेरे मन में एक सवाल आया, पूछो क्या सवाल आया?
क्या सवाल था वो सर?
मेरे मन में सबसे पहला सवाल ये आया पीयूष जी कि आज मैं झारखंड से हूं, झारखंड टाटा नगर जमशेदपुर सुना है आपने?
हाँ जी, हाँ जी।
जमशेदपुर से निकल के मेरे मन में सबसे पहला सवाल ये आया कि आज मेरे पिताजी वहां पे सरकारी नौकरी में है, एक साधारण इंसान है, तो कि आज मेरे पिताजी लोन लेके मुझे पढ़ा रहे हैं, आज 17-18 साल पढ़ाई करने के बाद, भारत के अच्छे कॉलेज से मैनेजमेंट की पढ़ाई करने के बाद, तब जाके आज मेरी नौकरी जो है वो आज आप समझो कि पच्चीस हजार तीस हजार रुपए की लग रही है। और आज एक IBC पहले महीने से 1 लाख रुपए महीना कैसे कमा लेगा? मन में सवाल आता है ना, डाउट आता है ना। तो अभी मैं इसको समझाने वाला हूं कि कैसे एक IBC पहले महीने से 1 लाख रुपए महीना कमा लेता है।
जी सर।
अभी ध्यान से, अभी जो मैं समझा रहा हूं ना, अगले 25-30 मिनट है मेरे पास, इसको ध्यान से समझिएगा। अभी इसमें सबसे पहली चीज, एक IBC पहले महीने से 1 लाख कैसे कमाते हैं। और ऐसा है कि आप तो इतने अच्छे से बात कर रहे हो, आप तो इतने अच्छे से डिस्कस कर रहे हो, आज एकदम एक नया IBC जिसको हो सकता है बोलना भी नहीं आता हो, उसके हिसाब से पीयूष जी आपको समझा, एक नया IBC जिसको हो सकता है कि बोलना भी नहीं आता हो, एक नए IBC को पीयूष जी एक बार जो भी है जल्दी से बोलो ना, चुप हो जाने।
हाँ, 1 मिनट सर।
मैं आप सबको बता दूं कि आज एक नया IBC जिसको हो सकता है बहुत अच्छे से बोलना भी नहीं आता हो। मैं जब बड़ा बिजनेस में आया था तो मुझे आ, मैं ऐसा था कि इंट्रोवर्ट था, मुझे लोगों से बात करने में डर लगता था, मुझे हेजिटेशन होती थी। तो एक नया IBC किस तरीके से पहले महीने से बात करेगा, पीयूष जी मैं अभी वो समझाने वाला हूं कि जिसको हो सकता है बहुत अच्छे से बोलना भी नहीं आता हो, कैसे वो IBC पहले महीने से अच्छा काम कर लेंगे। और वो भी एकदम एक नए IBC.
ओके।
तो एकदम एक नए IBC के हिसाब से आप समझो कि पहले महीने में एक नए IBC को 20 से 25 कस्टमर की इंक्वायरी आती है। कितनी आती है?
20 से 25।
लेकिन यहाँ पे मैं सिर्फ 12 कस्टमर के एग्जांपल से समझा रहा हूं, मिनिमम लेके चल रहा हूं। तो महीने में 25 दिन आपने काम किया तो 12 इंटू पच्चीस यानी कि 300 लोगों से बात हुई। कितने लोगों से बात हुई?
300।
300 लोग जो खुद ही कॉल कर रहे हैं, खुद ही कोर्स खरीदने आ रहे हैं, खुद ही कोर्स समझने के लिए आपको कॉल कर रहे हैं। अब आज अगर पीयूष जी मैं आपको कॉल करता कि पीयूष जी मैं एचडीएफसी बैंक से बात कर रहा हूं या आईसीआईसीआई बैंक से बात कर रहा हूं, आप क्रेडिट कार्ड लेना चाहेंगे क्या? तो आप फोन काट देते, राइट?
जी सर।
जी सर। आज अगर मैं आपको कॉल करता कि सर मैं इंश्योरेंस कंपनी से बात कर रहा हूं, पीयूष जी इंश्योरेंस लेना चाहेंगे क्या? तो आप फोन काट देते, राइट?
जी सर।
जी सर। लेकिन आज मैं आपको या फिर आज आप सबको कॉल आया होगा कि सर मैं विवेक बिंद्रा जी की टीम से बात कर रहा हूं, क्या आपने इंक्वायरी किया था? आप हो सकता है खाना खा रहे होंगे, आप हो सकता है कोई काम कर रहे होंगे, लेकिन आपने कॉल उठा के बोला होगा जी बताइए बताइए बताइए। पीयूष ऐसा ही हुआ था, राइट?
हाँ सर, ऐसा ही हुआ था।
ऐसा ही हुआ। और यहाँ बैठे हर एक इंसान के साथ मैं दावा कर सकता हूं ऐसा हुआ होगा, क्योंकि विवेक बिंद्रा जी की आज हम रेस्पेक्ट करते हैं, आज हम उनको गुरु का दर्जा देते हैं, आज उनका एक ब्रांड है भारत देश में। तो हर 300 लोग जो खुद ही इंक्वायरी कर रहे हैं, खुद ही फॉलो करते हैं, खुद ही कोर्स समझने आए हैं, उनमें से 25-30% लोग खरीद के पहले महीने में चले जाते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं 25-30% का एग्जाम्पल नहीं दूंगा। पीयूष जी पूछो क्यों?
क्यों सर?
क्योंकि मैं जैसे जब आया था ना, आज मैं बहुत पॉजिटिव इंसान हूं, लेकिन उस टाइम पे मैं बहुत डरा डरा सा नेगेटिव रहने वाला आदमी था। कहते हैं ना दूध का जला छाछ भी फूक फूक के पीता है, तो कुछ वैसा हाल था मेरा। तो एकदम एक नया आदमी जिसको मैं सोच रहा था ये कैसे हो जाएगा, ये कैसे हो जाएगा, ना ना ये नहीं हो पाएगा, ऐसा सोच रहा था मैं। तो आज मेरे जैसे भी कुछ लोग होंगे इस मीटिंग में। तो आज मैं इसलिए 25-30% का एग्जाम्पल नहीं दे रहा हूं, सिर्फ 10% का एग्जाम्पल दे रहा हूं पीयूष जी, यानी कि 10 लोग जो खुद ही समझने आए, खुद ही खरीदने आए, उनमें से सिर्फ एक आदमी खरीद के जा रहा है, ठीक है। चलो वो भी छोड़ दो, मैं सिर्फ 5% का एग्जांपल दे रहा हूं, यानी कि 20 लोग खुद ही खरीदने आए, खुद ही समझने आए, और उनमें से भी सिर्फ एक आदमी खरीद के गया, वो भी IBC मैनेजर के सपोर्ट से सारी ट्रेनिंग के बाद। तो भी 5% का कन्वर्जन में भी 300 में से सिर्फ 5%, यानी कि सिर्फ 15 लोग खरीद के गए, तो भी 15 में से आज 4 लोग ऐसे होते हैं पीयूष जी जो एवरेज स्टूडेंट वाला business coaching program for example लेके गए, तो 18,000 इंटू 4 यानी कि 72,000 रुपए का रेवेन्यू। 4 लोग बिजनेस कोचिंग प्रोग्राम लेके गए एंटरप्रेन्योर वाला, तो 36,000 इंटू 4 1,44,000 रुपए का रेवेन्यू। 3 लोग ऐसे हुए जो बड़ा बिजनेस जूनियर लेके गए, तो 8,000 इंटू 3 यानी कि 24,000 रुपए का रेवेन्यू। 4 लोग ऐसे हुए जो 130 अलग अलग कोर्सेज बताए थे मैंने, 5,000 10,000 वाले, तो 4 लोग उनमें से कुछ लेके गए, तो 10,000 इंटू 4 40,000 रुपए का रेवेन्यू। इसमें मैंने किसी बड़े कोर्स का एग्जाम्पल भी नहीं दिया, 2 लाख 2.5 लाख वाला एग्जाम्पल भी नहीं दिया, तो भी एक IBC ने पहले महीने में किया 2,80,000 रुपए का रेवेन्यू, जिसमें सीधा सीधा 33.33% का कमीशन यानी कि 92,399 रुपए का IBC का अपना प्रॉफिट हुआ, अपना कमीशन हुआ। अब जो भी IBC थोड़ा मेहनत ज्यादा करने को तैयार है, 6-7 घंटे रोज काम करने को तैयार है, उनको पहले महीने से 7% तक का कन्वर्जन आता है, यानी कि 21 कस्टमर्स खरीद के गए, यानी कि टोटल 4,05,996 रुपए का रेवेन्यू, जिसमें सीधा सीधा 33.33% यानी कि 1,33,978 रुपए आपके अकाउंट में आए, आपका प्रॉफिट बना। अब पीयूष जी आपसे मैं एक सवाल पूछता हूं कि आज अगर आपको रेगुलर ट्रेनिंग मिले, रेगुलर सिखाया जाए, एक एक चीज सपोर्ट मिले, कस्टमर खुद इंक्वायरी कर रहे हैं, खुद खरीद के जा रहे हैं, IBC मैनेजर का सपोर्ट मिल रहा है, मेरी ट्रेनिंग मिल रही है, तो क्या आपको लगता है आप ये काम सीख जाओगे अगर आपका सिलेक्शन हो गया?
जी सर, मैं सीख जाऊँगा।
सीख जाऊंगा। अब यही सवाल यहां बैठे हर एक इंसान से पूछता हूं मैं, क्या आपको खुद पे विश्वास है? क्या आपको खुद पे भरोसा है कि अगर आपको सही ट्रेनिंग मिले, सही गाइडेंस मिले, सही सपोर्ट मिले, तो आप भी एक सफल इंसान बन पाओगे? आपको भी अगर सही से सपोर्ट मिले, अगर आपका सिलेक्शन हो जाए तो आप ये काम सीख सकते हो। मुझे यस लिख के नहीं, चैट पर मुझे I can I will लिख के बताइएगा। मुझे यस लिख के नहीं, जल्दी से चैट पर मुझे I can I will. Sanjeet Mahato ji ने सबसे पहले I can I will लिखा है। कई सारे लोग I can I will, Satish Yadav ji ने लिखा है I can I will. जल्दी जल्दी लिख के बताइए मुझे चैट पर I can I will. Yes लिख के नहीं, I can I will लिख के बताइए मुझे। अगर आपको खुद पे विश्वास है कि बिल्कुल अगर सिलेक्शन हुआ, विवेक बिंद्रा जी की ट्रेनिंग मिल रही है रेगुलर, सारे ट्रेनर्स की ट्रेनिंग मिल रही है, मैं 3 साल के एक्सपीरियंस से सिखा रहा हूं, कस्टमर खुद खरीदने आ रहे हैं, आपको कॉल कर रहे हैं, खुद खरीद के जा रहे हैं, IBC मैनेजर का सपोर्ट मिल रहा है, वेबिनार का सपोर्ट मिल रहा है, अगर आपको लगता है कि आपका सिलेक्शन हो गया तो आप ये काम सीख लोगे, कर लोगे, तो चैट पर जल्दी से मुझे I can I will लिख के बताइए। शशि जी ने लिखा I can I will, Vinod ji, Dayanand ji, Satyam ji, Rajnish ji, Akash ji, Manoj ji, Bint ji, Hardat ji, yes yes yes, Rahul ji, Jitu ji, Dilip ji, Safikur ji, Ganesh ji, Sumit ji, Anil ji, Basir ji, Pandit Rahul ji, Sadiq ji, Priya ji, Suraj ji, I can I will, I can I will, Roshan ji, Pawar ji, Prabhu ji, Vikram ji, Soma ji, Raj ji, Rajiv ji, Divya ji ji, I can I will, I can I will. इतने सारे तो मैं नाम भी नहीं ले पाऊंगा। I can I will, दस हजार से ज्यादा लोग अभी लाइव अटेंड कर रहे हैं। I can I will, Anil ji, Priya Bhatt ji, Vijay ji, Bhupendra ji, I can I will, I can I will, I can I will, I can I will. बहुत सारे लोग, इतने सारे नाम तो मैं पढ़ भी नहीं पाऊंगा। जूम पे भी बहुत सारे लोग I can I will लिखते जा रहे हैं। श्री जी जी, धरतेंदु जी, संजीत जी, संजीत जी, गौरव जी, श्री जी जी, शर्मिष्ठा जी, आदित्य जी, Bhavan ji. I am genuinely proud of each and every one of you. मुझे गर्व है आप सब पे जिसने भी I can I will लिखा है। हजारों लोगों ने लिखा है, लेकिन साथ में मैं क्षमा भी मांगता हूं क्योंकि आज सिर्फ सौ लोग, सौ काबिल लोगों का सिलेक्शन हो पाएगा। उनमें भी कुछ लोग अगर फीस नहीं पे कर पाए तो उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। बहरहाल जल्दी से अब तीसरे पार्ट में चल रहा हूं पीयूष जी कि ज्वाइनिंग फीस कितनी होती है, किसको सेलेक्ट किया जाता है, किसको रिजेक्ट किया जाता है। समझने को तैयार हो पीयूष जी?
Yes sir.
लेकिन इसको समझाने से पहले मैं आप सबसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। पीयूष जी, क्या मैं कर सकता हूं?
Yes sir.
आप सबसे पूछ रहा हूं, क्या मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट आपसे कर सकता हूं? चैट पर जल्दी से मुझे यस लिख के बता दीजिए। बस एक छोटा सा निवेदन है मेरे साइड से, अगर आप मानोगे तो ही चैट पर यस लिखना। बस एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप मानोगे तो ही चैट पर यस लिखना। यस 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 यस, बिल्कुल सर, आदेश कीजिए sir. Yes yes yes, of course sir. ठीक है ठीक है ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। अभी जल्दी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा। पीयूष जी, जैसे आप इस मीटिंग में आए हो ना, आज से एग्जैक्टली तीन साल पहले मैं इस मीटिंग में आया था और जिस इंसान ने मुझे इस मीटिंग में बुलाया था ना, मैं आज भी उनको thank you बोलता हूं।
हम्म।
मैं आज भी, मेरा पूरा परिवार, मेरे पिताजी उनको धन्यवाद बोलते हैं। पीयूष जी, आप बता सकते हो क्यों बोलता हूं मैं आज भी उनको thank you?
क्योंकि शायद आपकी अर्निंग हो रही है।
यस, क्योंकि आज उस इंसान के वजह से जिसने मुझे इस मीटिंग में बुलाया था, पिछले तीन साल की जर्नी में आज मैं 26 करोड़ का बिजनेस कर पाया। उस इंसान के वजह से जिसने मुझे इस मीटिंग में बुलाया था, पिछले तीन साल की जर्नी में आज हजारों मिडिल मिडिल क्लास साधारण परिवार से निकले हुए लोगों को आज एक सक्सेसफुल IBC बना पाया, जो आज एक लाख, दो लाख, तीन लाख महीना कमा रहे हैं। आज पिछले तीन साल की जर्नी में आज हजारों व्यापारियों को सिखा पाया जो आज बहुत अच्छा बिजनेस कर रहे हैं। पिछले तीन साल की जर्नी में आज आज तक चैनल पे मेरा इंटरव्यू आया। ये सब कुछ आज विवेक बिंद्रा जी पूरे भारत का नंबर वन मोटिवेशनल स्पीकर, सैकड़ों वीडियोस में मेरा नाम लेते हैं और ये सब कुछ पॉसिबल हुआ उस इंसान की वजह से जिसने मुझे इस मीटिंग में बुलाया था।
और यहाँ बैठे हर एक इंसान को बस एक छोटा सा निवेदन कर रहा हूं आज मैं कि जिसने भी आपको इस मीटिंग में बुलाया है, जिसने भी आपको इस मीटिंग में इनवाइट किया है, बस एक बार उस इंसान को अभी कभी व्हाट्सएप पे जाके thank you लिख दीजिए। अभी कभी व्हाट्सएप खोलिए और बस एक बार उनको thank you लिख दीजिए, जिसने भी आपको इस मीटिंग में बुलाया है, जिसने भी आपको इस मीटिंग में बुलाया है। राहुल जी यहाँ पे thank you नहीं लिखना है, व्हाट्सएप पे जाके thank you लिखिए। अगर आपने व्हाट्सएप पे thank you लिख दिया है ना, तो यहाँ चैट पर मुझे D O N E done लिख के बता दीजिए जल्दी से। अगर आपने व्हाट्सएप पे thank you लिख दिया है ना, तो यहाँ चैट पर जल्दी से मुझे D O N E done लिख के बता दीजिए, मैं देखना चाहता हूँ। जल्दी जल्दी जाके जिसने भी आपको इस मीटिंग में बुलाया, बस एक बार उनको thank you लिख के आ जाइए, बस एक बार उनको धन्यवाद लिख के आ जाइए। अगर आपने लिख दिया है तो चैट पर जल्दी से मुझे यहाँ पे डन लिख के बता दीजिए। रूप नारायण जी ने सबसे पहले डन लिखा है, done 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 done, D O N E done done. यहाँ पे thank you नहीं लिखना है, व्हाट्सएप पे जाके पंकज जी, शिव जी, सचिन जी, एस्पर जी, मयूर जी, यहाँ पे नहीं, व्हाट्सएप पे जाके उनको एक बार thank you लिख के आइए जिसने भी आपको बुलाया। अगर आपने thank you WhatsApp पे लिख दिया है तो यहाँ चैट पर मुझे डन लिख के बता दीजिए। विकास कुमार जी ने, हेमंत जी ने, महिपाल जी, जीतू जी, रूप जी, नितेश जी, प्रभु जी, अमित साहिब जी, दीपक जी, निकेत जी, मनीष जी, रुपेश जी, मनोज जी, सुरेश जी, गजेंद्र जी, लवलेश जी, आयुषी जी, वैजू जी, विकास जी, संजीव जी, अमीमुल जी, मधु जी, विनोद जी, प्रमोद जी, रोशन जी, विक्की जी, शशि जी, पंडित जी, धर्म जी, प्रवीण जी, श्रीकांत जी, अभिषेक जी, राजकिशोर जी, धर्मेंद्र जी, दिनेश जी, हरदत्त जी, सेल्दिया जी, पंकज जी, भक्ति जी, संकीत जी, संजय जी, डॉक्टर रानी जी, दिनेश जी, सागर जी, सूरज जी, सादिक जी, किशन जी, निशा जी, नदीम जी, मनोज जी, मोहम्मद जी, राज जी, ममून जी, अमरीश जी, done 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 done. Thank you so much everyone. अभी भी अगर कोई सोच रहा है ना, तो मेरे दोस्त सोचो मत, बस एक बार उस इंसान को अभी कभी धन्यवाद लिख दो, अभी कभी एक बार उस इंसान को व्हाट्सएप पे thank you लिख। बहरहाल ये जो फोटो देख रहे हो ना आप पीयूष जी, आज से तीन साल पहले जब पहली बार 19 साल की उम्र में, साढ़े उन्नीस साल की उम्र में IBC बनने के लिए आया था और पहली बार जब विवेक बिंद्रा से मिला था तब की फोटो है।
हम्म।
हाथ कांप रहे थे मेरे, और जिस इंसान ने फोटो खींचे थे उनके भी हाथ कांप रहे थे, इसलिए फोटो ब्लर आई थी।
ओ
लेकिन आज भी उस मोमेंट को याद करता हूं मैं। बहरहाल जल्दी से आगे चलते हैं। अभी आखिरी पंद्रह मिनट है मेरे पास। ज्वाइनिंग किसकी होती है, किसको सेलेक्ट किया जाता है, किसको रिजेक्ट किया जाता है, कितनी फीस होती है, समझाने वाला हूं। तैयार हो पीयूष जी समझने के लिए?
yes sir, I am excited.
अभी जल्दी से इसको समझते हैं। अभी इसमें सबसे पहली चीज कि सिलेक्शन किसका होता है उसको समझते हैं। सिलेक्शन के लिए सबसे पहले आपकी बात IBC मैनेजर से होती है। पीयूष जी किससे बात होती है?
IBC manager.
IBC manager. IBC manager आपके बारे में समझते हैं, आपके बारे में जानते हैं, आपसे चार पांच सवाल पूछते हैं और चार पांच सवाल पूछने के बाद या तो वो आपको सेलेक्ट करते हैं या फिर वो आपको रिजेक्ट करते हैं।
Reject.
अब सिलेक्शन किस बेसिस पे होता है? वो देखते हैं कि आप सीखने को तैयार हो कि नहीं, आप मेहनत करने को तैयार हो कि नहीं, आपका लर्निंग एटीट्यूड है कि नहीं, आप बिजनेस माइंडेड हो कि नहीं, व्यापार माइंडेड हो कि नहीं, आप खुद के लिए निर्णय ले पाते हो कि नहीं, खुद के लिए डिसीजन ले पाते हो कि नहीं। चार पांच चीजें समझने के बाद या तो वो आपको सेलेक्ट करते हैं या फिर रिजेक्ट कर।
रिजेक्ट।
अब अगर आपका सिलेक्शन उन सौ लोगों में हो जाता है तो सिलेक्शन होते ही उसके बाद जो है आपका डॉक्यूमेंट लिया जाता है, नाम, number, email, Aadhaar card. Document लेने के बाद Bada Business के चार अलग अलग पेमेंट मॉडल है, चार अलग अलग मोड में आप IBC बन सकते हो। जिस भी मोड में आप IBC बनना चाहो आप उसके लिए पेमेंट करते हो। पेमेंट क्रेडिट कार्ड, यूपीआई कैसे भी कर सकते हो, बिना किसी संदेह के पेमेंट कर सकते हो। पेमेंट करने के बाद आपको इनवाइस आता है, इनवाइस में कंफर्मेशन हो जाता है कि हाँ मेरी ज्वाइनिंग हो गई है। उसके बाद एग्रीमेंट आ जाता है, एग्रीमेंट के बाद ट्रेनिंग डिटेल्स आ जाती हैं, वन ऐप डाउनलोड हो जाता है और आपका काम Bada Business में एज एन IBC स्टार्ट हो जाता है। यहां तक पीयूष जी समझ में आ गया?
जी सर, आ गया।
आप सबको समझ में आ गया होगा, चैट पर यस लिख दीजिए। बहरहाल जल्दी से आगे चलते हैं। अब पीयूष जी एक और बात, आज भारत में ऐसा है कि मैं जब IBC बन रहा था मैं बहुत डर रहा था। पूछो पीयूष जी क्यों डर रहा था?
क्यों सर?
क्योंकि उससे पहले मैंने फर्स्ट ईयर में ना वो एमएलएम होता है ना, लोगों को जोड़ने का काम,
हाँ।
मैंने चार हजार रुपए लगाए थे और वहां पे मेरे पैसे डूब गए थे।
डूब गए।
तो उसके चलते ना मुझे डर लगता था किसी भी बिजनेस को शुरू, जैसे Bada Business बहुत IBC मॉडल एक फ्रेंचाइजी मॉडल, लेकिन फिर भी मन में एक डर तो लगता ही है ना, हेजिटेशन तो होती ही है।
अच्छा। हुँ। जी।
तो आज मेरे मन में भी डर था, लेकिन फिर भी मैंने उस टाइम पे निर्णय लिया और ज्वाइन किया।
राइट, राइट।
लेकिन आज आपको रिस्क नहीं लेना पड़ता। जी पूछो क्यों?
क्यों?
क्योंकि आज Bada Business company money back guarantee देती है। मनी बैक गारंटी यानी कि अगर आपका सिलेक्शन हो गया, आप फीस पे करके IBC बन गए और अगर आप पैसा नहीं कमा पाए तो Bada Business कंपनी आपका पूरा पैसा वापस लौटा देती है। लेकिन इसके लिए बस एक ही शर्त है। पूछो पीयूष जी क्या शर्त है?
क्या सर?
कि आपको साढ़े तीन घंटे रोज काम करना पड़ता है, साढ़े तीन घंटे का टॉक टाइम देना पड़ता है। और अगर सौ दिनों में आप सफल नहीं हो पाए, अगर सौ दिनों में आप पैसा नहीं कमा पाए, तो आपका पूरा का पूरा पैसा बिना कोई सवाल पूछे आपके अकाउंट में, जिस अकाउंट से आपने पे किया था, आपको अकाउंट में वापस लौटा दिया जाता है। और ऐसा भी नहीं कि थोड़ा बहुत खर्चा काट के पूरा का पूरा जो आपने फीस पे किया है वो फीस आपको वापस लौटा दी जाती है। पीयूष जी समझ आ रहा है आपको?
जी सर।
पूरा का पूरा पैसा आपको वापस लौटा दिया जाता है। आज तक आपने पूरे भारत में, मैं आप सबसे पूछ रहा हूं, कहीं भी आपने ऐसा सुना है कि आपने फ्रेंचाइजी खरीदी या कहीं डिस्ट्रीब्यूटरशिप लिया या कुछ भी किया पैसा लगा के बिजनेस और आप फेल हो गए और कंपनी आपका पैसा लौटा दे? पीयूष जी ऐसा सुना है
नहीं सर, ऐसा कहीं नहीं होता।
आप सबने ऐसा सुना है? नहीं सुना हो। विवेक बिंद्रा जी का मानना है पहले ईमानदारी बाद में दुकानदारी। हाँ, अगर साढ़े तीन घंटे भी रोज काम करने को तैयार नहीं हो तो बैठे बैठे पैसा Bada Business में नहीं आएगा। हाँ, साढ़े तीन घंटे रोज काम करने को तैयार हो तो जितना सोचा है ना उससे बहुत ज्यादा आएगा, पूरी जिंदगी आएगा।
बहरहाल पीयूष जी, अब ज्वाइनिंग के चारों मॉडल को मैं समझाने वाला हूं, समझने के लिए तैयार हो आप?
Yes sir.
अभी ज्वाइनिंग के चारों मॉडल को समझते हैं। चारों मॉडल समझिएगा, एक एक मॉडल बहुत जरूरी है। दो मॉडल परमानेंट है, दो मॉडल टेम्पररी है, वो बंद हो जाएंगे, लेकिन मैं चारों मॉडल आपको समझाऊंगा। Bada Business में अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो सिलेक्शन होते ही ज्वाइनिंग का जो सबसे पहला मॉडल है पीयूष जी, इसने लिखा है सर पैसा लिया क्यों जाता है? पीयूष जी मन में ये भी सवाल आता है ना,
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल आ रहा है।
भैया Bada Business कंपनी पैसा ले क्यों रही है? तो इसको ध्यान से समझिएगा आप सब। आज एक IBC को सिर्फ दो महीने सपोर्ट करने में कंपनी का ढाई लाख से ज्यादा का खर्चा आता है। पीयूष जी कितना खर्चा आता है?
ढाई लाख।
ढाई लाख। एक IBC को सिर्फ दो महीने सपोर्ट करने में कंपनी का ढाई लाख का खर्चा आता है। अब पीयूष जी पूछो इतना खर्चा कैसे आ जाता है?
इतना कैसे आ जाता है खर्चा?
ऐसे हाथ हिला के पूछो इतना खर्चा कैसे आ जाता है?
इतना खर्चा कैसे आ जाता है?
थोड़ा फीलिंग में पूछो इतना खर्चा कैसे आ जाता है?
इतना खर्चा कैसे आ जाता है?
क्योंकि पीयूष जी आज एक IBC को हाथ पकड़ के सपोर्ट करती है कंपनी। आज एक IBC को सपोर्ट सिस्टम मिलता है, regional manager, zonal manager, regional trainer, zonal trainer, business coach, learning सारथी, IBC manager, dedicated man power का सपोर्ट मिलता है, टेक्नोलॉजी का सपोर्ट। आज एक IBC को पर्सनल वेबसाइट बना के दी जाती है, आज एक IBC को पर्सनल वन ऐप बना के दिया जाता है, सीआरएम का सपोर्ट दिया जाता है। आज सिलिकॉन वैली सुना है आपने, जहां फेसबुक का, इंस्टाग्राम का, गूगल का, माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस है, आज वहां से टेक्नोलॉजी की टीम हायर करके ला रहे हैं डॉक्टर विवेक बिंद्रा, एक एक IBC को टेक्नोलॉजी का सपोर्ट देने के लिए।
जी जी सुना है।
इसके साथ साथ आज भारत के सैकड़ों टॉप अलग अलग ट्रेनर, दो दो तीन तीन चार चार लाख की सैलरी, आज वो रेगुलरली ट्रेनिंग देते हैं IBC को। तो इन सारी चीजों में कंपनी का बहुत ज्यादा खर्चा आता है।
ओके।
लेकिन फिर भी अब दूसरी कोई भी कंपनी होती पीयूष जी तो ढाई लाख का खर्चा आ रहा है, ढाई लाख रुपए प्रॉफिट जोड़ती और पांच लाख रुपए फ्रेंचाइजी फिर रख देती। सही कह रहा हूं मैं?
बिल्कुल सर, ऐसे ही होता है।
आप सबसे पूछ रहा हूं मैं कि आज कोई भी दूसरी कंपनी होती तो आज ढाई लाख का खर्चा आ रहा है, ढाई लाख रुपए प्रॉफिट जोड़ती, पांच लाख रुपए फ्रेंचाइजी फिर रख देती। चैट पर यस लिख के बताओ, यस यस यस। लेकिन आज मैं आप सबको बताऊं कि Bada Business कंपनी में ढाई लाख का प्रॉफिट तो छोड़ दीजिए, विवेक बिंद्रा जी आपसे ढाई लाख का पूरा पूरा खर्चा भी नहीं लेते हैं। आधा से ज्यादा खर्च आज कंपनी खुद से उठाती है। सिर्फ आधा खर्च जो है आपको खुद से एज अ फीस देना पड़ता है। फिर पूछो पीयूष जी कंपनी प्रॉफिट कैसे बनाती है?
कंपनी प्रॉफिट कैसे बनाती है फिर?
जब आप प्रॉफिट बनाते हो, जब आप रेवेन्यू करते हो, तब कंपनी प्रॉफिट बनाती है। इसको भी मैं डिटेल में समझाऊंगा, अभी डिटेल में समझते हैं। अभी इसमें सबसे पहली चीज पीयूष जी, चारों ज्वाइनिंग के मॉडल को समझते हैं, उसके बाद एक बहुत जरूरी बात बताऊंगा। तैयार हो आप लोग?
ओके।
अब ज्वाइनिंग का जो सबसे पहला मॉडल है, जिसमें कि आज चौहत्तर हजार नौ सौ रुपए प्लस जीएसटी, यानी कि अट्ठासी हजार तीन सौ बयासी रुपए में आप पूरी जिंदगी भर के लिए Bada Business के फ्रेंचाइजी पार्टनर बन जाते हो। अट्ठासी हजार नौ सौ रुपए में पूरी जिंदगी भर के लिए विवेक बिंद्रा जी के साथ जुड़ के आप Bada Business के IBC बन के पूरी जिंदगी एक लाख, दो लाख, तीन लाख महीना तो कमाते ही कमाते हो, लेकिन पूरी जिंदगी अपने देश के लिए काम करते हो। अब Bada Business जैसी कंपनी की फ्रेंचाइज लेने के लिए पीयूष जी अट्ठासी हजार रुपए कम है या बहुत ज्यादा है, मुझे बताइए?
सर कम है।
कम है। अभी उसमें भी मैं आप सबको बता दूं, उसमें भी मैं आप सबको बता दूं, इसने लिखा सर ये सालाना फीस है अट्ठासी हजार। सर ये ईयरली फीस नहीं है, पूरे जीवन भर की वन टाइम फीस है, दोबारा एक भी रुपया नहीं देना पड़ता। ये अट्ठासी हजार तीन सौ बयासी रुपए पूरी जिंदगी भर की वन टाइम फीस है। लेकिन इसमें भी मैं आपको बता दूं पीयूष जी कि साठ हजार नौ सौ रुपए सिक्योरिटी होती है जो कि वापस लौटा दी जाती है। पीयूष जी पूछो कैसे?
कैसे सर?
जैसे ही चार से पांच कस्टमर आपसे कोर्सेज खरीद के जाते हैं, आपका ये पैसा आपको वापस लौटा दिया जाता है। इसमें मुश्किल से बीस से पच्चीस दिन लगते हैं, बट फिर भी मैं तीस से पैंतीस दिन बोल के चलता हूं, क्योंकि कई सारे लोग उधार लेके, क्या होता है सिलेक्शन होने के बाद तुरंत से फीस देनी पड़ती है, तो कई लोग उधार लेके या इधर उधर से अरेंज करके, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करके या लोन पे पैसे लेके, या फिर कुछ महिलाओं ने गहने गिरवी रख के भी ज्वाइन किया। इसीलिए मैं तीस से पैंतीस दिन जिम्मेदारी लेने के लिए बोल के चलता हूं। अब लिखा सर क्या ये कमीशन वापस हो जाता है? सर कमीशन प्रॉफिट आपने पहले महीने में जो भी कमाया साठ हजार, सत्तर हजार, एक लाख रुपए, वो अलग से आता है, ये पैसा आपको अलग से लौटाया जाता है। दोनों बिल्कुल अलग अलग चीजें। अब बताइए पीयूष जी फीस कम है कि ज्यादा है?
सर ये तो बहुत अच्छा है कि हमको वापस आ जाता है पैसा और कमीशन भी आती है।
यस यस। अब इसमें एक और चीज है, एक और फायदा है कि आपको करीब करीब बीस लाख रुपए के Bada Business के सारे के सारे पेड ट्रेनिंग प्रोग्राम्स फ्री में मिल जाते हैं। अब बताइए पीयूष जी, जितने भी अलग अलग ट्रेनिंग बिजनेस के कोर्सेज हैं, दो साल वाला कोर्स है, जीवन भर के लिए आपको फ्री में मिल जाता है, क्योंकि विवेक बिंद्रा जी का मानना है कि IBC मेरा पार्टनर है। अब बताइए फीस कम है कि ज्यादा है?
सर ये तो बहुत कम है।
बहुत कम है। बहरहाल इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, एक दो लोगों ने लिखा है कि ज्यादा चार्ज है। मुझे पता है हो सकता है आज दस लाख रुपए की चीज अठासी हजार में मिल रही है, लेकिन एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए कई बार ये भी ज्यादा हो जाता है, इसीलिए हम पूरी जिंदगी जॉब करते रह जाते हैं। लेकिन इसमें और भी तीन मॉडल है, उसको ध्यान से समझिए। दूसरा जो मॉडल है पीयूष जी, जिसमें कि आज पचासी हजार नौ सौ रुपए प्लस जीएसटी, यानी कि एक लाख एक हजार तीन सौ बासठ रुपए में आप पूरी जिंदगी भर के लिए Bada Business के फ्रेंचाइजी पार्टनर बन जाते हो, जिसमें कि साठ हजार नौ सौ रुपए सिक्योरिटी होती है जो कि वापस लौटा दी जाती है। इसमें भी बीस लाख रुपए के कोर्सेज मिलते हैं। फिर पूछिए पीयूष जी की फीस ज्यादा क्यों है इसमें?
इसमें ज़्यादा क्यों है फिर फीस?
क्योंकि साथ में इसमें आपको एक टैबलेट भी मिल जाता है, जिस टैबलेट से आप ट्रेनिंग लेते हो, सारे के सारे कोर्सेज करते हो, सारा का सारा काम करते हो।
अब ये दो मॉडल हो गए।
Okay.
अब पीयूष जी होता क्या था कि मान लीजिए आज सौ लोगों को सेलेक्ट किया गया, ठीक है, तो नब्बे लोग तो तुरंत से फीस भर के IBC बन जाते थे, लेकिन आठ दस लोग हमेशा ऐसे होते थे जो पैसा नहीं अरेंज कर पाते थे, जिसके चलते उनको रिजेक्ट कर दिया जाता।
ओके।
समझ आ रहा है?
Okay okay.
लेकिन विवेक बिंद्रा जी ने इसमें भी मीटिंग करी और इसमें भी मीटिंग करते हुए एक और मॉडल लॉन्च किया, जिसमें कि आज सिर्फ उनचालीस हजार रुपए प्लस जीएसटी यानी कि छियालीस हजार बीस रुपए में आप पूरी जिंदगी भर के लिए बड़ा बिजनेस के फ्रेंचाइजी पार्टनर बन जाते हो। आप पूरी जिंदगी भर के लिए विवेक बिंद्रा जी के साथ जुड़ के अच्छा पैसा तो कमाते ही कमाते हो, लेकिन पूरी जिंदगी बिजनेस और व्यापार सीखते हो और अपने देश के लिए काम करते हो। पीयूष जी पूछो कि इसमें फीस कम क्यों हुआ, कहीं ऐसा तो नहीं इसमें सपोर्ट कम मिलेगा, कहीं ऐसा तो नहीं इसमें कमीशन कम मिलेगा, मन में सवाल आता है ना।
हाँ जी, आ रहा है।
तो इसमें भी मैं आपको बता दूं कि सारा सपोर्ट, सारी ट्रेनिंग, सब कुछ बिल्कुल सेम है, लेकिन इसमें आपको कंपनी सिक्योरिटी नहीं दे पाती है, बीस पच्चीस दिन में कमीशन की तरह आपका पैसा निकल जाता है। दूसरा, आपको टैबलेट नहीं मिल पाता है, और तीसरा, इस वाले मॉडल में सारे बीस लाख रुपए के कोर्सेज नहीं मिल पाते हैं, चार पांच लाख रुपए के कोर्सेज आपको मिल जाते हैं। लेकिन रिजेक्ट होने से अच्छा है ये वाले मॉडल में फटाफट ज्वाइन कर लेना, क्योंकि कमाई बिल्कुल सेम होती है, सबसे बेस्ट मॉडल है। इनके पास पैसे की बहुत ज्यादा दिक्कत है। लेकिन इसके साथ साथ एक चौथा मॉडल भी लॉन्च किया विवेक बिंद्रा जी ने। पीयूष जी पूछो वो क्या है?
वो क्या है सर?
उस वाले मॉडल में आज कई लोगों ने बोला कि सर तीसरे वाले मॉडल में बाकी के सारे बीस लाख के कोर्सेज भी दे दो, जीवन भर बिजनेस व्यापारी सीखेंगे हिंदी भाषा में, पैसा तो कमाएंगे ही। तो एक और मॉडल लॉन्च किया गया जिसमें कि आज सिर्फ चौवन हजार रुपए प्लस जीएसटी में, आप सबको बता दूं, जिसमें आज सिर्फ फिफ्टी फोर थाउजेंड प्लस जीएसटी में आप पूरी जिंदगी भर के लिए बड़ा बिजनेस के फ्रेंचाइज पार्टनर बन जाते हो। वो भी मैं आपको दिखा रहा हूं, सिर्फ sixty fifty seven fifty four thousand plus GST में आप पूरी जिंदगी भर के लिए बड़ा बिजनेस के फ्रेंचाइजी पार्टनर बन जाते हो। अच्छी इनकम होती है, अच्छी ग्रोथ होती है, अच्छी कमाई होती है। इन सब के साथ विवेक बिंद्रा जी से मिलने का मौका मिलता है, इनकम कमाने का मौका मिलता है, बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है। अब मैं आप सबसे जानना चाहूंगा कि आपको इनमें से कौन सा मॉडल सबसे ज्यादा पसंद आया। जल्दी से मुझे चैट पर लिख के बताइए, आपको इनमें से कौन सा मॉडल सबसे ज्यादा पसंद आया, पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा। जल्दी से मुझे चैट पर लिख के बताइए, मैं देखना चाहता हूं आपको इनमें से कौन सा मॉडल सबसे ज्यादा पसंद आया। पीयूष जी, आपको कौन सा मॉडल सबसे ज्यादा पसंद आया?
सर मेरे को तो टैबलेट वाला एंड दूसरा जो एट्टी थाउजेंड कुछ का है जिसमें मेरे को वापस पैसा मिल रहा है, because वहाँ पे वापस पैसा मिल रहा है, लेकिन फोर्टी थाउजेंड वाले में जो आपका फोर्टी कुछ का है उसमें पैसा नहीं मिल रहा।
जी जी, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, वेरी स्मार्ट डिसीजन। लेकिन ये है कि आप अफोर्ड कर सकते हो, हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, ठीक है, लेकिन जो अफोर्ड कर सकता है उसके लिए बहुत बेस्ट है।
जी। हम्म।
बाकी चारों ही मॉडल सबसे बेस्ट हैं, जिसमें सबसे मेन मुद्दा है सिलेक्शन हो जाना। मैनेजर सिलेक्शन कर ले, तो अपने आप पूरी जिंदगी बदल ही जाती है। बहरहाल ये मॉडल जो फिफ्टी फोर थाउजेंड वाला है वो भी बहुत अच्छा है, वो भी बहुत बेस्ट है। ओके, दूसरा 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 तीसरा लिखा है किसी ने, ठीक है ठीक है। पहला लिखा है राजू जी ने, फोर्थ लिखा है भूपेंद्र जी ने, तीसरा लिखा है किसी ने लिखा है सारा अच्छा है, ठीक है ओके। जल्दी जल्दी लिखते जाइए, मैं देखना चाहता हूँ। ठीक है ठीक है ओके, ठीक है ठीक है। टैब वाला रघुवेंद्र जी तीसरा। अब सिलेक्शन कैसे होगी पीयूष जी, पूछो कि सिलेक्शन कैसे होगी।
सिलेक्शन कैसे होगी सर?
अब इसको ध्यान से समझना आप सब, ये जो मैं बताने वाला हूं ना, एक बहुत जरूरी बात बताने वाला हूं, उसको ध्यान से समझिए। अभी जो मैं बोलने वाला हूं सबसे जरूरी बात बोलने वाला हूं, आप सबको बता रहा हूं, जितने भी लोग जूम पे हैं, जितने भी लोग Bada Business ऐप पे, आज से एग्जैक्टली तीन साल पहले मैं Bada Business में आया था और एक बहुत साधारण परिवार से निकल के आया था। तो डेढ़ लाख रुपए की फीस थी उस टाइम पे। पीयूष जी कितनी फीस थी?
डेढ़ लाख।
डेढ़ लाख रुपए की फीस थी। जैसे आप लोगों ने Webinar अटेंड किया, आज से तीन साल पहले मैंने भी पूरे Webinar को अटेंड किया था। डेढ़ लाख रुपए की फीस थी उस टाइम पे। और डेढ़ लाख रुपए सुनने के बाद ऐसा हुआ कि मेरी हालत खराब हो गई कि मैं डेढ़ लाख रुपए कहां से अरेंज करके लाऊंगा। पीयूष जी मैं हॉस्टल में बैठा हुआ था अपने कॉलेज की, थर्ड ईयर में था, उन्नीस साल मेरी उम्र थी। और डेढ़ लाख रुपए ऐसा था कि मुझे पता था पिताजी से मैं एक भी रुपया मांग नहीं सकता। और डेढ़ लाख रुपए सुनने के बाद मैं डर गया, मैं हैरान हो गया और मैं नीचे मेस में खाना खाने के लिए जाने लगा। लेकिन फिर पीयूष जी मन में एक सवाल आया, पूछो क्या सवाल आया?
क्या सर?
मन में ये सवाल आया, कहते हैं ना एक सोच कई बार पूरी जिंदगी बदल देती है। मन में ये सवाल आया कि क्या पता, पहले तो ये था कि पैसा अरेंज कैसे करूंगा, कहीं ऐसा ना हो कि पैसा डूब जाए। मन में ये भी डर होता है ना पीयूष जी कि पैसा डूब गया तो क्या करूंगा, एक बार डेढ़ लाख रुपए डूब गए, जीवन भर का अफसोस हो जाएगा मन में। बहुत लोगों के मन में डर होता है। और उस टाइम पे मनी बैक गारंटी भी नहीं थी जो आज आपको मिलती है, मुन्ना जी, विनोद जी। लेकिन फिर मेरे मन में एक पॉजिटिव सोच भी आई, क्या पता मेरा पैसा ना डूबे, क्या पता पीयूष जी आज भारत के सत्तर कंपनीज के मालिक विवेक बिंद्रा जी के साथ ट्रेनिंग दे रहे हैं, उन्होंने कुछ तो रिसर्च किया होगा प्रोफेसर बनने से पहले, कुछ तो उन्होंने ड्यू डिलीजेंस किया होगा। यूं ही पतंजलि के आचार्य बालकृष्णा बीस हजार करोड़ के मालिक आके प्रोफेसर तो बनेंगे नहीं, कुछ विजन देखा होगा विवेक बिंद्रा जी का, तभी सत्तर कंपनीज के मालिक प्रोफेसर बन गए। आज विवेक बिंद्रा जी वहां से निकल के यहां तक आ सकते हैं तो उनके साथ जुड़ के हो सकता है मैं भी बहुत आगे जा पाऊं पीयूष जी। और बस इसी सोच के साथ मैंने उस दिन सोचा कि IBC मैनेजर से बात, मीटिंग के अंत में बोला गया था, ध्यान से सुनिएगा, मीटिंग के अंत में बोला गया था कि IBC मैनेजर से बात कीजिए। पीयूष जी किससे बात कीजिए?
IBC managers.
IBC manager से। मेरे मन में सवाल आया कि IBC मैनेजर से बात करने का पैसा तो लग नहीं रहा है पीयूष जी, सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा ये देखने का कोई पैसा तो लग नहीं रहा है, मन में कम से कम जो सवाल है ये तो पूछ लूं IBC मैनेजर से।
बिल्कुल सर।
और बस इसी सोच के साथ उस दिन मैंने IBC मैनेजर को कॉल लगाया, जिसने मुझे बुलाया था उनको बोला मैनेजर से बात कराई, उन्होंने कॉन्फ्रेंस कॉल पे बात कराया। और यकीन मानना मेरी जिंदगी का सबसे लकी दिन था वो, क्योंकि मैनेजर ने मेरे एक एक सवाल को सुना, मेरे एक एक क्वेश्चन को सुना, मेरा सिलेक्शन तो किया ही किया, लेकिन मेरे हर एक सवाल का जवाब दिया। मैंने जो भी पूछा मुझे एक एक करके समझाया, मैंने जो भी मांगा उन्होंने मुझे एक एक करके दिखाया। यहां तक कि मैंने यहां तक बोल दिया पीयूष जी कि सर मुझे अभी भी मन में डर लग रहा है, संकोच हो रहा है, एक बार वीडियो कॉल पे आ जाओ। मैनेजर ने मेरी बात रखी, वीडियो कॉल पे आए, वीडियो कॉल पे मुझसे बात किया और उस दिन मैनेजर से बात करने के बाद मेरा निर्णय बिल्कुल क्लियर था, मेरा डिसीजन बिल्कुल क्लियर था। 36 घंटे के अंदर Pranshu Ranjan भारत का सबसे पहला IBC बन चुका था। Within the first 36 hours Pranshu Ranjan was the first IBC in the country. और यहां बैठे हर एक इंसान को जिसके अंदर जरा भी एक इच्छा है ना एक सफल इंसान बनने की, जिसके अंदर जरा भी इच्छा है ना एक एक अच्छा काम करने का, अपने देश के लिए काम करने का, जिसके अंदर जरा भी इच्छा है ना 1 लाख 2 लाख 3 लाख 4 लाख महीना कमाने का, जिसके अंदर जरा भी इच्छा है ना विवेक बिंद्रा जी से पूरी जिंदगी सीखने का, आज उनको एक सलाह दे रहा हूं मैं कि अभी के अभी अपना फोन उठाइए और अभी के अभी अपने व्हाट्सएप पे जिसने भी आपको बुलाया है, पीयूष जी आप सबको बोल रहा हूं मैं, जिसने भी आपको बुलाया उनको अभी के अभी मैसेज कीजिए कि मेरी IBC मैनेजर से बात करवाइए। अभी के अभी जिसने भी आपको बुलाया है, पीयूष जी क्या मैसेज करना है?
आ, मैं सुन नहीं पाया सर आपको।
मेरी मेरी IBC मैनेजर से बात करवाइए। क्या मैसेज करना है?
मेरी IBC मैनेजर से बात करवाइए।
मेरी IBC मैनेजर से बात करवाइए। जिसने भी आपको इस मीटिंग में बुलाया अभी के अभी उनको मैसेज कीजिए। जो भी पहले 300 लोग मैसेज करेंगे उन्हीं को IBC मैनेजर से बात करने का मौका मिलेगा। आज ऐप पे करीब करीब 11,000 लोग अभी लाइव सुन रहे हैं, आज जूम पे भी 500 से ज्यादा लोग अभी इस मीटिंग में हैं। जो भी पहले 300 लोग अभी मैसेज करेंगे कि मेरी IBC मैनेजर से बात करवाइए, उन्हीं को IBC मैनेजर से बात करने का मौका मिलेगा। तो फटाफट जिसने भी बोला, यहां पे नहीं लिखना है राहुल जी, चैट पे नहीं, व्हाट्सएप पे जाके मैसेज कीजिए जिसने बुलाया है कि मेरी IBC मैनेजर से बात कराइए। अगर व्हाट्सएप पे लिख दिया है तो यहाँ चैट पर मुझे DONE डन लिख के बता दीजिए। राज जी ने सबसे पहले डन लिखा है, रूपम जी ने डन लिख दिया। फटाफट हर एक इंसान से एक ही सलाह दे रहा हूं, जाके मैनेजर से बात जरूर कीजिए, मन में जितने सवाल है पूछिए सर, लेकिन सबसे पहले मैसेज कीजिए जिसने भी बुलाया है कि मेरी IBC मैनेजर से बात कराइए। अब पीयूष जी, जिन भी लोगों की मैनेजर से बात हो जाती है, आज आपको सबसे पहला सवाल पूछना है उनसे कि सर मैं IBC बन सकता हूं या फिर नहीं बन सकता हूं। पीयूष जी क्या पूछना है?
कि मैं IBC बन सकता हूँ या नहीं बन सकता?
मैं IBC बन सकता हूं या फिर नहीं बन सकता हूं। सबसे पहला सवाल पूछना है आपको मैनेजर से। IBC मैनेजर आपके बारे में जानेंगे, आपके बारे में समझेंगे और आपको सही सलाह देंगे कि आपको IBC बनना चाहिए नहीं बनना चाहिए, और आपको बताएंगे कि आपका सिलेक्शन होगा या फिर आपको रिजेक्ट कर दिया जाए।
अमित जी लिख रहे हैं सर क्या पेमेंट अभी के अभी करना पड़ेगा? बिल्कुल अमित जी, अगर सिलेक्शन हो जाता है, पहले सौ लोगों में आपका नाम आ जाता है, अगर मैनेजर कहते हैं बिल्कुल सर आप बन सकते हैं, तो मन में जितने सवाल हैं पूछिए और उसके बाद पेमेंट चारों में से किसी भी मॉडल में आपको अभी के अभी ही करना पड़ेगा। सबसे बेस्ट है अभी के अभी पेमेंट करके कल से as an IBC Vivek Bindra ji के साथ जुड़ के काम कीजिए। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं सौ में से जिनको पैसे की बहुत ज्यादा दिक्कत हो, दो चार लोग ऐसे जरूर निकलेंगे। तो पीयूष जी फिर पूछो उनको क्या करना है।
फिर उनको क्या करना है?
उनके लिए भी मैं एक सलाह दे दे रहा हूं, अगर सिलेक्शन हो जाता है, अगर मन में जितने सवाल है पूछ ले, तो अगर वीडियो कॉल पे मैनेजर से बात हो जाती है तो उसके बाद आपको रिक्वेस्ट करना है मैनेजर से कि सर पच्चीस हजार, तीस हजार, बीस हजार, पंद्रह हजार, कुछ भी मिनिमम मिनिमम पांच हजार रुपए का टोकन लेके मेरा सीट बुक कर दीजिए, मेरा सीट ब्लॉक कर दीजिए। बाकी निन्यानवे लोगों का नहीं पता, लेकिन आपका सीट अभी कभी ब्लॉक हो जाएगा, आपको रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। बाकी का पेमेंट अगले दस दिन बारह दिन में अरेंज करके और आप एज एन IBC Bada Business के फ्रेंचाइज पार्टनर बन सकते हैं। लेकिन अभी के अभी मैनेजर से बात कीजिए, डिनर बाद में कीजिएगा। हो सकता है एक दिन डिनर रात में लेट हो जाए, हो सकता है नींद रात में लेट आए, लेकिन आज अपनी जिंदगी के लिए, अपने फ्यूचर के लिए, अपने देश के फ्यूचर के लिए अभी के अभी जिसने भी आपको इस मीटिंग में बुलाया है उनको मैसेज कीजिए कि मेरी IBC मैनेजर से बात करवाइए। अगर बात हो जाती है तो सबसे पहला सवाल, सर मेरा सिलेक्शन होगा या फिर नहीं होगा? अगर सिलेक्शन हो जाता है तो मन में जितने सवाल है पूछिए और उसके बाद फटाफट या तो ज्वाइनिंग कंप्लीट करके कल से काम शुरू कर दीजिए या फिर सीट ब्लॉक करवाइए मैनेजर से बात करके पांच हजार, दस हजार, पंद्रह हजार जो भी अभी आपके पास है लगा के सीट ब्लॉक करवाइए। रिजेक्ट होने से अच्छा है सीट ब्लॉक करा। बहरहाल जितने लोगों ने करा दिया है या फिर जितने लोगों ने अपना जो है मैनेजर के बात करने के लिए मैसेज कर दिया है चैट पर मुझे डन लिख के बता दीजिए। सबसे पहले पीयूष जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much मुझे इतने अच्छे से मदद करने के लिए, हेल्प करने के लिए। आप सबको रिक्वेस्ट करूंगा मेरे दोस्त, आज एक साधारण परिवार के इंसान के लिए सफल होना बहुत मुश्किल है, लेकिन जाके मैनेजर से बात करो, मैनेजर से जाके पूछो कि सर क्या मुझे IBC बनना चाहिए, क्या मेरा सिलेक्शन होगा या फिर नहीं होगा। मैनेजर आपको सही गाइडेंस देंगे, सही सलाह देंगे। कहते हैं कि वक्त से लड़के जो नसीब बदल दे, इंसान वही है जो अपनी तकदीर बदल दे। काम करो ऐसा कि नाम बन जाए, हर कदम चलो ऐसा कि निशान बन जाए। जिंदगी तो हर कोई काट लेता है मेरे दोस्त, लेकिन जिंदगी जियो ऐसे कि एक मिसाल बन जाए। जब मंजिल को अपना मान लिया आंखों में अरमान लिया, फिर मुश्किल क्या आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। आज ठानना जरूरी है, लेकिन सबसे पहले जाके मैनेजर से बात कीजिए। भूषण जी ने, रानी जी ने, कविता जी ने, हेमंत जी ने डन लिख दिया। जल्दी जल्दी चैट पे मुझे डन लिख के बताइए अगर आपने मैनेजर से बात करने के लिए मैसेज कर दिया। प्रवीण जी, मनोज जी, सलीमुद्दीन जी, अभिषेक जी, विनोद जी, मोहित जी, प्रियंका जी, आयान जी, रोहित जी, इंदिरा जी, पार्था जी, सूरज जी, रत्नेश जी, बसंत जी, सचिन जी, सत्यप्रकाश जी, समीम जी, कार्तिक जी, सूर्या जी, डन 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 डन। फटाफट जिसने भी आपको बुलाया है उसको मैसेज कीजिए कि मेरी IBC मैनेजर से बात कराइए। पूरन जी ने लिख दिया है, गौरव जी ने, जूम पे भी बहुत सारे लोग डन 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 डन। फटाफट जिसने भी बुलाया उनको मैसेज कीजिए कि मेरी IBC मैनेजर से बात कराइए। Done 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 done. Rahul ji ने अपना टोकन भी बुक करा लिया है, यानी कि सिर्फ निन्यानवे सीट्स और बची है। जाइए और जाके मैनेजर से बात कीजिए। सो, ओम जी ने पेमेंट भी कंप्लीट कर दिया। ओम जी बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, यानी कि सिर्फ अंठानवे सीट्स और बची है। जाओ जाके मैनेजर से बात करो। जीवन में अफसोस करने से अच्छा है एक सफल इंसान बनना। घर में लेटे लेटे मीटिंग को देखने से अच्छा है अभी के अभी जाके मैनेजर से बात करना और एक सफल इंसान बनना। जिंदगी में आगे बढ़ना है तो पहला कदम आपको उठाना पड़ेगा। इस वेबिनार में आने के लिए अगर सिलेक्शन हो जाए तो फटाफट ज्वाइनिंग कंप्लीट करके कल से काम शुरू करने के लिए, या फिर टोकन जमा करा के बेसिक ट्रेनिंग को लेने के लिए, पूरी जिंदगी IBC बन के अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए, विवेक बिंद्रा जी का इस मिशन में साथ निभाने के लिए, पूरी जिंदगी अच्छा पैसा कमाने के लिए आप सबका प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। Bada Business एक जिम्मेदार और एक ईमानदार कंपनी है, तो बिना किसी संदेह के आप पेमेंट कर सकते हैं। एक बार मैनेजर से बात जरूर हो जाए, जाइए जाके मैनेजर से बात कीजिए और अपना टोकन जमा कीजिए। वंस अगेन आप सबका प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much everyone.